हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए कराने वाला हूँ एक बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम आपका Assertion एंड Reason, यानी कि कथन और कारक। जो एक क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं कथन और कारण वाले, ठीक है, तर्क और कारण आप लोग इसको कह सकते हो, Assertion एंड Reason कह सकते हो, अलग अलग नाम से आ, हिंदी के अंदर ही आपको देखने को मिलते हैं। तो ये आपके सभी सब्जेक्ट में पूछे जाते हैं, जो भी आपके पास सब्जेक्ट हो, लाइक आपका सीडीपी हो, ईवीएस हो, मैथमेटिक्स हो, सोशल साइंस हो, साइंस हो, या दोनों आपकी लैंग्वेज हो, हर जगह ये क्वेश्चन अब आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो आपके एग्जाम में डेफिनेटली आएँगे, एक दो नहीं बल्कि इससे ज्यादा आते हैं। इनको कैसे करा जाता करा जाता है और किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाता है वो आज की वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं। और एक दो क्वेश्चन तो जरूर आपके एग्जाम में यहाँ से देखने को जरूर मिल जाएँगे आपको, ठीक है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं भाई आज के बड़े महत्वपूर्ण टॉपिक की। और उसके साथ में एक चीज आपके साथ में यहाँ पर शेयर कर देता हूँ। इनको करने से पहले एक चीज को आप लोग जान लेना, ठीक है। इनको पहले से आप एक चीज को आप लोग जान लेना, जो आपके Assertion एंड Reason वाले क्वेश्चन होते हैं, इसमें आपकी रोट लर्निंग बिल्कुल काम नहीं करेगी, ठीक है। इसमें आप लोग जो रट्टा लगाते हो, रटना बिल्कुल यहाँ पर मना है। अगर किसी ने यहाँ पर कोई चीज रटी तो समझ लेना, अगर ये क्वेश्चन तीस नंबर तीस क्वेश्चन आ गए तो दो चार क्वेश्चन वो कर सकता है, अदरवाइज क्वेश्चन को कोई भी स्टूडेंट नहीं कर पाएगा, क्योंकि इसके लिए आपको चीजों को समझना पड़ेगा। क्या काम करना पड़ेगा, इसके लिए आपको चीजों को समझना पड़ेगा। जितना गहराई तक जाकर आप लोग चीजों को समझोगे, चाहे वो आपके पैडागोजी से रिलेटेड क्वेश्चन आए, चाहे आपके वो टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आए, किसी से भी रिलेटेड क्वेश्चन आए, अगर आपने उसको गहराई के अंदर जाकर देखा, ठीक है, गहराई से उसको समझा, तो आप लोग इनका सभी का आंसर यहाँ पर दे पाओगे, चाहे आपके किसी भी सब्जेक्ट में ये आपको देखने को मिले, ठीक है। तो चलिए भाई शुरुआत कर लेते हैं आपके Assertion एंड Reason वाले क्वेश्चन की शुरुआत कर लेते हैं भाई, ठीक है। गुड इवनिंग भाई, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। शुरुआत करते हैं अब इसकी। साथ में आपका सीटेट का बैच है जिसके बारे में मैं कई बार बता चुका हूँ, फिर भी आप लोग क्लास के बीच में पूछते हो तो इसके बारे में देख लेना, जिस पर आपका डिस्काउंट चल रहा है पाँच तारीख तक। पाँच तारीख भी आपकी जल्दी आने वाली है, अदरवाइज आपकी फीस फिर इतनी हो जाएगी जितनी आपकी पहले थी, ठीक है। ये आपकी डिस्काउंट के बाद फीस है, चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो, सेकंड हो, या दोनों ही आपके पेपर हो, ठीक है। और ये सारा कंटेंट इसके अंदर आपको मिल जाएगा। फिर उसके अलावा आपको कोई चीज़ लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हो, नो, मेरे वाले नोट्स हो, एनसीईआरटी हो, मॉक टेस्ट हो, चाहे उसके अलावा सभी टीचर्स द्वारा क्लासेज हो, वो सब इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। ये व्हाट्सअप नंबर है, कुछ भी आपको पूछना हुआ हो तो इस पर कर लेना। और एक कोर्स साल की वैलिडिटी वैलिडिटी के साथ ही आपका कोर्स है, ठीक है। रही आपकी सीटेट की किताब सीडीपी की, जल्दी आपको एक हफ्ते के बाद आपको देखने को मिल जाएगी सीडीपी की किताब, ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपको प्रॉपर वीडियो बनाकर डाल दूँगा, अमेजन, फ्लिपकार्ट या आपके आसपास में जो भी जगह रहेगी। तो तब तक फेक किताबों के चक्कर में मत रहना, ये आपके लिए बेस्ट किताब आने वाली है और जिसके अंदर भरपूर आपको आ, मतलब क्वेश्चन तो इतने मिलेंगे आपको, अगर वो आपने कर लिया ना तो समझ लेना आपका बेड़ा पार हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी आएगी, मैं इसके बारे में आपको बता दूँगा। और चलिए अब शुरू कर लेते हैं अपने Assertion एंड Reason वाली सीरीज के क्वेश्चन को। साथ के साथ इनको पोल देते रहना और देखते रहना आज आपका कितना स्कोर यहाँ पर हुआ है, ठीक है।
ठीक है भाई, चलिए भाई क्वेश्चन की शुरुआत कर लेते हैं और सामने आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन ये दिया हुआ है, इसका आंसर अब आप लोगों को देना है। क्वेश्चन आपके सामने आ गया, अभिकथन यानी कि रीजन का क्वेश्चन आपके सामने आ गया। शिक्षार्थी जो पहले से जानते हैं उसके आधार पर अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। ये इस प्रकार का एक अभिकथन यानी कि Assertion आपके सामने दिया रहता है और एक इस प्रकार का कारण यानी कि रीजन आपके सामने दिया रहता है कि पैटर्न ढूंढना और पिछले ज्ञान के साथ जुड़ाव बनाने से शिक्षार्थियों को जानकारी को सार्थक रूप से संसाधित करने में मदद मिलती है। ठीक है, अब एक बात ध्यान से सुनना, जैसे ही आपके सामने Assertion एंड Reason दिया हो, यानी कि आपके सामने कथन और कारण ये यहाँ पर आपको दिया हो, सबसे पहले ये देखो कि जो आपका Assertion है वो ठीक है गलत है। पहले देखते हैं इसको। शिक्षार्थी जो पहले से जानते हैं, जैसे आप लोग शिक्षार्थी हो, जो आप लोग यहाँ पर पहले से जानते हो उसके आधार पर, ठीक है, जैसा मान लीजिए आप लोगों ने सीटेट की तैयारी से पहले थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, ऑनलाइन पढ़ा होगा, अपने कॉलेज वगैरह के अंदर आपने पढ़ा होगा, तो उसके आधार पर अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं, तो बिल्कुल ठीक बात है। उसके आधार पर आप लोग अपने ज्ञान का निर्माण कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, उसके आधार पर आप लोग अपने ज्ञान का निर्माण कर रहे हो। तो Assertion क्या हो गया, Assertion यहाँ पर आपका ट्रू हो गया। क्या हो गया Assertion? Assertion यहाँ पर आपका ट्रू है, यानी कि सही Assertion, Assertion यहाँ पर आपको देखने को मिल गया। अब हम ये देखते हैं रीजन क्या सही है या गलत है, और अगर सही है तो इसकी सही व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा है। रीजन देखते हैं, कारण देखते हैं कि पैटर्न ढूंढना, मैंने आपको पहले भी शायद ये क्वेश्चन में करा चुका हूं कि पैटर्न ढूंढना, अगर आप लोग एनसीईआरटी की किताब देखोगे, खासकर मैथमेटिक्स की देखोगे, उसमें पैटर्न का चैप्टर दिया रहता है, ठीक है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास में आपको देखने को मिल जाएगा पैटर्न का चैप्टर। और आपके मैथमेटिक्स के अंदर भी एक क्वेश्चन पेडागोजी में आता है, एक क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल में आता है, पैटर्न से रिलेटेड जो क्वेश्चन आता है। जैसे मैंने आपको बताया था, एक पैटर्न मान लीजिए मैं आपके सामने बना दूं, ये मैंने एक रेक्टेंगल का बना दिया, एक सर्कल का बना दिया, एक आपके सामने फिर रेक्टेंगल का बना दिया, फिर सर्कल का बना दिया। अब मैं आपसे पूछूं आगे क्या आएगा, ठीक है, तो इस प्रकार का एक पैटर्न बनता जा रहा है, रेक्टेंगल सर्कल रेक्टेंगल सर्कल, तो आप लोग बता दोगे क्या आएगा, यहां पर आपका रेक्टेंगल आपको देखने को मिल जाएगा। तो पैटर्न ढूंढना, अगर हम बच्चे से कहेंगे कि बेटा पैटर्न ढूंढो और पिछले ज्ञान के साथ और पिछले ज्ञान के साथ जुड़ाव बनाने से, जो बच्चे की जो प्रीवियस नॉलेज होती है उससे कनेक्ट करने से शिक्षार्थियों को जानकारी को सार्थक रूप से संसाधित यानी को हेल्प करने में, सीखने में मदद मिलती है। तो ये बात बिल्कुल ठीक कह रहा है। जैसा मान लीजिए यहाँ पर पैटर्न बनना है, अब यहाँ पर कोई चीज क्या आएगी, ये प्रीवियस इंफॉर्मेशन के आधार पर ही तो हमें पता चल रहा है कि इसके अंदर कौन सा पैटर्न फॉलो हो रखा है। तो चाहे पैटर्न की बात हो, चाहे बच्चों को क्लासरूम में पढ़ाने की बात हो, जब तक टीचर प्रीवियस नॉलेज को कनेक्ट नहीं करेगा, पूर्व ज्ञान को क्लासरूम में नहीं लेकर आएगा, बच्चे के पूर्व ज्ञान को नहीं जानेगा, नहीं पूछेगा, तब तक उसको नया चैप्टर पढ़ाना भी नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो कारण भी इसके अंदर क्या हो गया, कारण भी इसके अंदर ठीक हो गया। अब ये तो पता चल गई कि ये दोनों आपके ठीक है, क्या है, ये दोनों आपके ट्रू है।
अगर ये आपके दोनों ट्रू है तो क्या कारण इसकी Assertion की सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है नहीं कर रहा? तो इसमें सीधा क्वेश्चन मार्क लगा दो कि क्या ये सही प्रकार से इसकी व्याख्या कर रहा है नहीं कर रहा। तो इसने कहा है कि पैटर्न ढूंढना और पिछले ज्ञान के साथ जुड़ाव बनाने से शिक्षार्थियों को जानकारी को सार्थक रूप से संसाधित करने में मदद मिलती है, बिल्कुल ठीक मिलती है। क्यों? क्योंकि शिक्षार्थी जो पहले से जानते हैं उसके आधार पर अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि दोनों ठीक है और ए आर की सही व्याख्या यहाँ पर करता है, ठीक है। तो आप लोग समझ गए इस क्वेश्चन को कि पहले हमने देखा कि पहले दोनों क्या ठीक है या दोनों गलत है, गलत हो जाते तो खेल ही खत्म हो जाता। पहले हमने देखा दोनों यहाँ पर ठीक है और ठीक होने के बाद फिर हमने देखा क्या ये इसकी सही व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा, फिर उस चीज को यहाँ पर जाना, ठीक है। तो I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे किस प्रकार से मैंने यहाँ पर आप लोगों के सामने दिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा जो आपके सामने दिया हुआ है। अगेन आपके सामने कथन दिया हुआ है कि बच्चों को आरंभिक बाल्यावस्था, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है आपके अर्ली चाइल्डहुड की बात हो रही है। अर्ली चाइल्डहुड कितनी होती है? जब बच्चा आपका दो साल से लेकर छह साल तक का होता है। जब बच्चा आपका दो साल से लेकर छह साल तक का होता है तो आपकी अर्ली चाइल्डहुड होती है। उसमें विकास और जो अधिगम होता है उसके हेतु प्यार की, देखभाल की और बहुत से अवसर प्रदान करनी चाहिए। तो ये क्या कथन सही है या गलत है? बिल्कुल ये कथन ठीक है। देखिए अगर मैं बात करूं अर्ली चाइल्डहुड की, यानी कि आरंभिक बाल्यावस्था की, ये सबसे सेंसिटिव टाइम पीरियड होता है बच्चे के लिए। क्या होता है? सबसे सेंसिटिव पीरियड होता है बच्चों को सीखने के लिए। क्यों? इसी अवस्था के दौरान बच्चा जो होता है वो अनुकरण करके, यानी कि कॉपी करके सीख रहा होता है। मान लीजिए भाषा सीख रहा है, व्यवहार सीख रहा है, अगर उसके घर परिवार के अंदर अच्छी भाषा है, व्यवहार नहीं किया जाएगा तो बच्चा सेम उसी प्रकार की गलत भाषा और व्यवहार को भी यहाँ पर सीख लेता है। अगर इस स्टेज में बच्चे के साथ कोई आ, मतलब कोई घटना हो गई, दुर्घटना हो गई, कोई इस प्रकार की अनैतिक कार्य हो गया, तो वो बच्चा उसको जिंदगी भर नहीं भूल पाएगा। वैसे इसी से रिलेटेड मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, एक कंसेप्ट आपको देखने को मिलता था क्रांतिक अवधि। क्या देखने को मिलता था? ये देखने को मिलता था क्रांतिक अवधि, यानी कि जिसको क्रिटिकल पीरियड कहा जाता है। क्रिटिकल पीरियड यानी कि विकास के दौरान, मान लीजिए यहाँ पर आपकी जो आरंभिक बाल्यावस्था है इसके दौरान अगर कोई अपरिवर्तनीय नुकसान हो गया, अपरिवर्तनीय क्षति हो गई, ऐसी क्षति, ऐसा नुकसान हो गया जो बच्चे के हित के मतलब विरुद्ध है, ठीक है, बच्चे के लिए नुकसानदायक है, तो बच्चा उस चीज को कभी नहीं भूल पाएगा। मान लीजिए आरंभिक बाल्यावस्था के अंदर उसके जो पेरेंट्स है उसने ज्यादा प्यार नहीं करा, तो जिंदगी भर उसे इस बात का पछतावा रहेगा, रिग्रेट रहेगा, उसको मान लीजिए हीन भावना रहेगी कि मेरे माँ बाप ने मुझे बचपन में प्यार नहीं करा, या मेरे माँ बाप मुझे बचपन में मारते थे, या किसी अनजान ने मेरे साथ गलत या अनैतिक कार्य करा, तो जिंदगी भर इस बात को नहीं भूल पाएगा। हाँ, समय के साथ वो आपका प्रभाव कम होता जाता है नेगेटिव बातों का, लेकिन भूलता नहीं है, ठीक है। तो इसलिए उसको बच्चे को बहुत सा प्यार करना चाहिए, देखभाल करना चाहिए और बहुत से अवसर उसको यहाँ पर प्रदान करने चाहिए। तो ये क्या है? ये हमारा ट्रू है, ठीक है, ये हमारा सही है यहाँ पर। अब दूसरा देखते हैं ये सही है गलत है, जो यहाँ पर तर्क दिया हुआ है कि गंभीर रूप से वंचित जो बाल्यावस्था के परिणाम है उनको बाद के वर्षों में बदलना बहुत आसान होता है। देखिए मैंने आपके सामने ये वाली बात कही कि मान लीजिए अगर बच्चे के साथ इस प्रकार की कोई घटना होती है, मार पिटाई होती है, अनैतिक कार्य उसके साथ होता है, तो इसने कहा है कि बाद के वर्षों में बदलना बहुत आसान होता है, बहुत आसान नहीं होता भाई, ठीक है, बहुत मुश्किल आती है बच्चों के लिए, इसमें उसको बदलने के लिए। जैसे कि मैं आपसे एक बात कहता हूँ कि जो आजकल के जो सिद्धांतकार है, वो आजकल के सिद्धांतकार आपके क्रिटिकल पीरियड पर ध्यान नहीं देते, वो बच्चों को सेंसिटिव पीरियड पर ध्यान देते हैं। किस पर ध्यान देते हैं? वो बच्चों को सेंसिटिव पीरियड पर ध्यान देते हैं कि बच्चों को हमें ज्यादा से ज्यादा सेंसिटिव बनाना है। अगर मान लीजिए किसी बच्चे को बाल्यावस्था के दौरान प्यार नहीं मिला, ठीक है, कुछ इस प्रकार की चीज देखने को मिली, तो हमने उसको बच्चों को सेंसिटिव बनाना है कि बेटा कोई बात नहीं, ऐसा नहीं है कि सभी के पेरेंट्स गलत होंगे, सभी के पेरेंट्स मतलब सभी को एक तराजू में आप तोलोगे, कुछ हो जाते हैं पेरेंट्स इस प्रकार के, वरना सभी पेरेंट्स अच्छे होते हैं और अब आप बड़े हुए, अब आप अच्छे पेरेंट्स बनना, या किसी के साथ कोई दुर्घटना होगी तो आपको बताना है कि उस चीज को पीछे छोड़ो, आगे बढ़ो, और जो लोग इससे प्रभावित है, इस प्रकार की अनैतिक कार्यों से जो बच्चे प्रभावित है उनके लिए अच्छा काम करो। तो आपको ध्यान रखनी है कि यहाँ पर जो बाद के परिणाम है उसको बदलना आसान हो जाता है, लेकिन बहुत आसान यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। तो बात बिल्कुल ठीक होगी कि भाई एक तो सही है, एक यहाँ पर गलत है, ठीक है। तो आपका एक ठीक है और आर गलत है, तो यानी कि थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ये बात आप लोग यहाँ पर समझ गए। समझ समझ कर करना आप जिस, जितनी भी चीजें करोगे, जितना समझोगे। अब यहाँ पर देखें जब ये गलत हो गया तो यहाँ पर इसकी व्याख्या की जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। अगर ये सही हो जाता तब देखते इसकी सही व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है। कथन अगेन आपके सामने है कि कुमार समुदाय से संबंधित जो बच्चे होते हैं वो संख्या संरक्षण से पहले द्रव्यमान संरक्षण सीख लेते हैं। यानी कि जो कुमार समुदाय से जो बच्चे होते हैं वो नंबर के कंजर्वेशन से पहले, वो नंबर के कंजर्वेशन से पहले अपना द्रव्यमान का कंजर्वेशन करना सीख लेते हैं। अब देखिए जो आपका कंजर्वेशन होता है, यानी कि जो संरक्षण होता है, तो जीन पियाजे ने जो आपके अलग-अलग कंसेप्ट बताए थे, ठीक है, ये इस प्रकार का जो ऑपरेशन जीन पियाजे ने बताया था वो बताया था मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, जब बच्चा आपका सात साल से लेकर ग्यारह साल तक का होता है, यानी जब किसी चीज की शेप और साइज में परिवर्तन कर दे बट उसकी क्वांटिटी सेम रहे, ठीक है, तो वो बच्चा इस कंसेप्ट को समझता है, या जितने भी बच्चा संक्रियाओं को समझ पाता है वो आपका सात साल से लेकर ग्यारह साल तक का बच्चा सभी संक्रियाओं यानी कि ऑपरेशन को यहाँ पर समझ पाता है। लेकिन यहाँ पर दिया हुआ है कि उसने संख्या संरक्षण से पहले द्रव्यमान संरक्षण करना सीख लिया। अब इसके लिए पियाजे ने ये मैथमेटिक्स से संबंधित जितने भी संरक्षण बताए थे उसके लिए एक, मैं आपको एक शॉर्टकट बताता हूँ जिसको आप लोग लिख सकते हो। इसको आप लोग यहाँ पर लिखिए एन एल डब्ल्यू वी, इसको याद कर लेना आप लोग, ठीक है। ये क्या है आपका एन एल डब्ल्यू वी। तो बच्चा जो सबसे पहले सीखता है जीन पियाजे के अकॉर्डिंग, बच्चा जो आपका जीन पियाजे के अकॉर्डिंग सबसे पहले सीखता है वो सीखता है नंबर्स का कंजर्वेशन करना, संख्याओं का कंजर्वेशन करना। और आपके मैथमेटिक्स के अंदर, पेडागोजी के अंदर ये क्वेश्चन देखने को मिलता है। जीन पियाजे ने जो संख्याओं से बच्चों का कंजर्वेशन करता है, सांख्यिक प्रक्रिया यहाँ पर करता है, तार्किक गणितीय प्रक्रिया करता है संख्याओं के माध्यम से, उसको बड़ा महत्वपूर्ण माना है, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। तो संख्याओं का कंजर्वेशन करना सीखता है, उसके बाद बच्चा लेंथ का कंजर्वेशन करना सीखता है, उसके बाद बच्चा यहाँ पर वेट का कंजर्वेशन करना सीखता है, किसका? बच्चा वेट का कंजर्वेशन करना सीखता है, और लास्ट में बच्चा वॉल्यूम का कंजर्वेशन करना सीखता है, किसका? वॉल्यूम का कंजर्वेशन करना सीखता है। लेकिन इसने कहा है कि जो बच्चा है उसने पहले संख्या संरक्षण से पहले, यानी कि नंबर के कंजर्वेशन से पहले उसने वॉल्यूम का कंजर्वेशन करना यहाँ पर सीख लिया, ठीक है। तो ठीक है भाई, बच्चा इसको यहाँ पर सीख सकता है। क्यों सीख सकता है बच्चा? अब ये सही है या गलत है, ये आप लोगों को बताना है। ये आपका सही है। देखो यहाँ पर एक बात देखो, यहाँ पर आया हुआ है कुमार समुदाय, जा जो कुमार समुदाय से जो संबंधित लोग होते हैं, जैसे मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, घड़े वगैरह बनाते हैं, ठीक है, एक प्रॉपर साइज देते हैं किसी चीज को, तो वो नंबर से पहले आपका वॉल्यूम को सीख जाते हैं। अगर कुमार समुदाय नहीं आता तो एक क्वेश्चन आपका यही फंस जाता। तो कुमार समुदाय से संबंधित जो आपके बच्चे होते हैं वो आपके संख्याओं से पहले वॉल्यूम का कंजर्वेशन करना यहाँ पर सीख जाते हैं, तो ये आपका यहाँ पर ट्रू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यहाँ पर ट्रू हो जाएगा। अब दूसरा देखना है हमें कि जो कारण दिया है, तर्क दिया है, क्या वो सही है गलत है, कि जो अधिगम और विकास होता है, कि जो लर्निंग और डेवलपमेंट होता है, एक सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश में, परिप्रेक्ष्य में होता है, बिल्कुल ठीक होता है। देखिए जैसे जैसा आपका जो ये कुमार के समुदाय से संबंधित लोग हैं, अब इनके अंदर जो भी बच्चे होंगे वो ये घड़े बनाना किससे सीखेंगे? अपनी फैमिली से सीखेंगे। तो जो यहाँ पर वो सीख रहे हैं, यानी कि लर्निंग यानी कि अधिगम कर रहे हैं, ठीक है, तो अधिगम किससे कर रहे हैं? अपने समाज से कर रहे हैं। समाज के अंदर कौन आ गया? इनका परिवार आ गया। तो जो लर्निंग होती है वो समाज से होती है, बिल्कुल ठीक बात है। एक सामाजिक प्रक्रिया होती है, बच्चा समाज से सीखता है, जैसा आप लोग अभी अपने टीचर से सीख रहे हो तो एक सामाजिक प्रक्रिया होती है। तो अधिगम और विकास एक सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है, बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। समाज से इंटरेक्ट करके बच्चा अपना विकास करता है, अधिगम करता है, तो ये भी आपका क्या है, ये भी आपका बिल्कुल ठीक है। तो दोनों ट्रू है। क्या है? दोनों ट्रू है। अगर दोनों ट्रू है तो क्या ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है? ठीक है, देखो क्या सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है। अधिगम और विकास एक सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है, इसलिए कुमार समुदाय से संबंधित बच्चे जो होते हैं संख्या संरक्षण से पहले द्रव्यमान का संरक्षण ठीक सीख लेते हैं। तो दोनों सही है और ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है। तो आप लोगों ने फर्स्ट आंसर दिया, बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। तो आप लोगों ने देखा क्वेश्चन को मतलब कितना घुमा के इन्होंने क्वेश्चन को पूछा है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि सीटेट के एग्जाम में अब ये नहीं आप पूछा जाएगा कि कंजर्वेशन का जो आपका ऑपरेशन है किस स्टेज में आता है, ये सिंपल क्वेश्चन नहीं आएंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चन अब आपको देखने को मिलते हैं सीटेट के एग्जाम में, ठीक है। अगेन आपके सामने स्क्रीन पर एक और क्वेश्चन इसी से रिलेटेड आ गया। ये क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, अभिकथन यानी कि Assertion दिया हुआ है, वह कोई उद्देश्यात्मक निश्चित क्षण नहीं होता जब कोई बच्चा मध्य बाल्यावस्था या किशोरावस्था में प्रवेश करता है। देखिए, जब आप लोग या हम लोग या दुनिया के अंदर कोई भी बच्चा हो तो ये कोई एग्जैक्ट नहीं होता, ठीक है, कि जैसे ही वो इतने दिन का होगा, वो मध्य बाल्यावस्था या किशोरावस्था के अंदर चला जाएगा। जैसा अगर मैं बात करूँ आपकी मध्य बाल्यावस्था की बात करूँ तो मध्य बाल्यावस्था को आपका माना जाता है छह साल से लेकर ग्यारह साल तक का टाइम पीरियड, ठीक है। कोई कोई इसको पांच साल से लेकर ग्यारह साल भी मान लेता है, कोई छह से बारह भी मान लेता है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अगर मैं सीबीएसई के अकॉर्डिंग बताऊं आपको तो छह साल से ग्यारह साल इसको माना जाता है। अगर मैं बात करूं आपके किशोरावस्था की बात करूं तो किशोरावस्था को बारह से अट्ठारह भी मान लेते हैं, ग्यारह से अट्ठारह भी मान लेते हैं। अगर मैं बात करूं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की बात करूं तो वो आपका दस साल से लेकर उन्नीस साल भी मान लेता है। तो हर किसी ने विकास की जो अवस्था है उनका जो टाइम पीरियड होता है अलग अलग प्रकार से व्याख्या की हुई है। अब एक बात बताइए मुझे, जैसी मान लीजिए छह साल से लेकर ग्यारह साल तक की बाल्यावस्था है, तो ग्यारह साल के बाद जैसी ग्यारह साल कंप्लीट होगा अगले दिन के अंदर आएगा, तो क्या बच्चा एकदम ही मतलब किशोरावस्था के अंदर आ जाएगा? एकदम नहीं आएगा ना, ठीक है। तो ये आपका जो कहना कि उद्देश्यात्मक निश्चित क्षण नहीं होता जब कोई बच्चा मध्य बाल्यावस्था किशोरावस्था में प्रवेश करता है, तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि ऐसा नहीं है कि जैसे ग्यारह साल कंप्लीट करी तुरंत अगले दिन आने पे ही कि अब मैं किशोर हो गया, अब मैं किशोरावस्था के अंदर एंट्री कर गया, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल जिसने ठीक कही है कि कोई निश्चित क्षण नहीं होता है, तो ये बात यहाँ पर आपकी ट्रू है, ठीक है। अब ट्रू है तो हमें कारण को देखना है, क्या कारण ठीक है, का, क्या कारण गलत है। विकास जो होता है वो प्रकृति में निरंतर होता रहता है, बिल्कुल ठीक बात है। विकास आपकी कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस है, जिसको आप लोग कहते हो गर्भ से कब्र तक चलता है, यानी कि वोम टू टोम तक चलता है, यानी कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है, गर्भ में होता है, जब से लेकर बच्चे का विकास शुरू हो जाता है और जब तक मृत्यु नहीं होती उसकी तब तक विकास चलता रहता है। तो प्रकृति में कैसा होता है, ये निरंतर होता है। इसकी मैंने एक डिबेट भी आपको बताई थी कंटिन्यूटी वर्सेस डिसकंटिन्यूटी की, कि विकास कैसा चलने वाला प्रोसेस है, एक आपका कंटिन्यूस चलने वाला प्रोसेस है, यानी कि निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। तो यह कोई निश्चित क्षण नहीं होता जब कोई बच्चा माल मध्य बालावस्था या किशोरावस्था में प्रवेश करता है, तो दोनों ट्रू है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है। तो आंसर आपका यहाँ पर फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा, आप लोग यहाँ पर फर्स्ट के साथ जा रहे हो, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा, पहले देख लो क्या दोनों ठीक है, ठीक है। दोनों ठीक होने के बाद फिर ये देखो क्या इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। ये बात आप लोग समझ गए। आगे देखते हैं। हाँ भाई, जनवरी में बैच लिया था सर, अभी ओपन नहीं हो रहा। रोना कुमारी, रोना भाई आप व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, आपका वो एक्टिवेट करवा देंगे। आप लोग शायद लॉग आउट वगैरह कर देते हो, ठीक है। Sir Jain batch paper two लिया था और जुलाई बैच नहीं। अमित रंजन ये क्या पूछ रहे हैं भाई, व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, आपको उसके ऊपर समाधान मिल जाएगा, ठीक है। आप लोग अपनी एप्लीकेशन को लॉग आउट वगैरह कर देते हो ना, तो उसकी वजह से एक दो बच्चों को आती होगी, व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है उस पर आप लोग कर देना जिसने जो जो बैच लिया है, ठीक। अगला आपके सामने आ गया अभिकथन, आपके सामने आ गया अभिकथन दिया हुआ है।
कि विद्यालय आने से पूर्व जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें अपने परिवेश यानी एनवायरनमेंट की समझ बनाने के सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं। देखो, अगर मैं अब बात करूं आपके मनोविज्ञान की बात करूं, ठीक है, अभी आप लोग सीटेट में पढ़ रहे हो तो बहुत बेसिक लेवल का इसके अंदर आपका पढ़ाया जाता है, वरना आप लोग जानोगे कि मनोविज्ञान की शुरुआत कैसे हुई थी, मनोविज्ञान के जो जो संप्रदाय है, इसके जो स्कूल है वो किस किस प्रकार से आए। जैसा आपका सबसे लास्ट में भी आपका चल रहा है कंस्ट्रक्टिविज्म यानी कि रचनावाद, ठीक है, जो आपको कहता है कि जो आपका बच्चा रहता है, ठीक है, जो बच्चा रहता है तो बच्चे को हमें क्या मानना है, बच्चे को हमें सक्रिय यानी कि बच्चे को हमें एक्टिव मानना है, और जहां पर बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण खुद से करता है, अपने अनुभव के आधार पर करता है, खोजबीन करके अपना बच्चा ज्ञान का निर्माण करता है। ये सबसे लेटेस्ट और सबसे कामयाब अभी आपका रचनावादी चल रहा है। बट इससे पहले आपका चला था बिहेवियरिज्म यानी कि व्यवहारवाद। व्यवहारवाद के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं आपके व्यवहारवाद के अकॉर्डिंग, ऐसा नहीं कि व्यवहारवाद था, उससे पहले भी बहुत सारे आपके संप्रदाय थे, ठीक है, जो आपके मनोविज्ञान से संबंधित है, बट एग्जाम में वो सब चीजें नहीं आती है। अगर मैं बात करूं आपके व्यवहारवाद की बात करूं तो व्यवहारवाद के अकॉर्डिंग ये यहाँ पर जो सक्रिय मानते हैं वो सक्रिय बच्चों को नहीं मानते, ये यहाँ पर सक्रिय मानते हैं टीचर को सक्रिय मानते हैं। किसको मानते हैं? टीचर को यहाँ पर सक्रिय यानी कि टीचर को एक्टिव मानते हैं, ठीक है। ज्यादातर यहाँ पर टीचर सेंटर्ड एक्टिविटीज होती है और रचनावाद में आपकी चाइल्ड सेंटर्ड यानी कि आपकी बाल केंद्रित गतिविधियां होती है। क्या होती है इसके अंदर? आपकी बाल केंद्रित गतिविधियां होती है। तो जो आपका व्यवहारवाद था, व्यवहारवादियों का अब ये मत था कि जो बच्चा होता है ना, बच्चा आपका खाली बर्तन के समान होता है, ये आपका खाली बर्तन है तो बच्चा होता है जो खाली बर्तन के समान होता है। तो जो टीचर होता है, टीचर इसके अंदर क्या काम करता है, टीचर इस खाली बर्तन के अंदर अपना ज्ञान ये डालता जाता है, ठीक है। इस प्रकार जो यहाँ पर टीचर है तो टीचर इस बर्तन के अंदर अपना ज्ञान डालता जा रहा है और इस बर्तन को भरता जा रहा है, ठीक है। जैसा आप लोगों का मान लीजिए खाली ज्ञान होगा, आप लोगों का दिमाग खाली दिमाग होगा और मैं उसके अंदर अपना ज्ञान डालता जा रहा हूँ, ठीक है। तो बुरी लगी नहीं वाली बात कि हमारे दिमाग को खाली दिमाग कह रहे हो, ठीक है। ये बात व्यवहारवादी पहले कहते थे, लेकिन आज की डेट के अंदर क्या है, आपका रचनावाद है, ये थ्योरी की पूरी तरीके से आपकी गलत हो चुकी है और जिस पर पूरा फोकस आपके रचनावाद पर है कि बच्चा खाली बर्तन के समान नहीं होता है, बच्चा कोरे कागज के समान भी आपका नहीं होता है। जब बच्चा आपका स्कूल के अंदर आता है तो बच्चा स्कूल के अंदर अपनी भाषा यानी कि लैंग्वेज लेकर आता है। लैंग्वेज के अंदर बच्चा कौन सी लैंग्वेज आता है, जब बच्चा पहली बार स्कूल में जाता है तो अपनी मातृभाषा के साथ आता है। इसलिए आपने देखा होगा हमेशा बच्चे की जो मातृभाषा होती है उसको बड़ा महत्वपूर्ण माना जाता है। बच्चा स्कूल में आता है तो अपने व्यवहार लेकर आता है, जो व्यवहार वो अपने घर के अंदर सीखता है, जैसे मैंने आपको कहा कि जैसा व्यवहार उसके घर के अंदर करता है वही व्यवहार ये यहाँ पर करता है। तो बच्चा अपने व्यवहार लेकर आता है, जीवन के प्रति दृष्टिकोण लेकर आता है। तो इस प्रकार की पूंजी से लैस होकर बच्चा स्कूल में आता है, ठीक है। इस प्रकार की पूंजी से लैस होकर बच्चा यहाँ पर स्कूल के अंदर आता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है कि बच्चा कोरे कागज या खाली बर्तन के समान होता है, ये कथन बिल्कुल तरीके से गलत है। बच्चा अपने साथ इन चीजों को लेकर आता है, ठीक है। तो ये बात आप लोग समझ गए। तो इसने कहा है, जो यहाँ पर क्वेश्चन में कहा है कि बच्चे स्कूल आने से पहले छोटे बच्चे अपने परिवेश की समझ बनाने के सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है।
अपने एनवायरनमेंट के अंदर जब हम लोग छोटे थे, स्कूल में जाने से पहले भी हमें पता था कि कौन हमारी मम्मी है, पापा है, चाचा है, ताऊ है, किस तरफ को मतलब हमारा स्कूल वगैरह पड़ता है, इतनी थोड़ी बहुत समझ हमको आ गई थी। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, ये स्टेटमेंट आपका ट्रू हो गया, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं, दूसरा ट्रू है या फॉल्स है। तर्क इसमें यह दिया है कि इस प्रकार की जो समझ होती है, जो बच्चों में ये इस प्रकार के सिद्धांत बना लेते हैं, अपने परिवेश के बारे में जान लेते हैं, वो पूरी तरीके से अतार्किक है, ठीक है। इसने कह दिया पूरी तरीके से अतार्किक है, इरेशनल है। यही स्टेटमेंट आपका गलत है, ये पूरी तरीके से अतार्किक नहीं है, बिल्कुल तार्किक होती है और इसे की अनदेखी करनी चाहिए, बिल्कुल अनदेखी इसकी नहीं करनी चाहिए। बच्चे या बच्चे से जुड़े किसी भी चीज को आपको अनदेखी बिल्कुल भी नहीं करनी है। ये बात आप लोग समझ गए। तो ये आपका स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स यानी कि गलत हो गया। तो सिंपल सी बात है, एक तो आपका सही है और दूसरा आपका गलत है। अब हमें ये देखने की जरूरत नहीं है कि या इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है नहीं कर रहा है, ठीक है। तो एक सही है लेकिन आर गलत है, तो थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहां पर, आप लोग थर्ड के साथ जा रहे हो, ठीक है। ठीक है, अभी अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, उसके ऊपर यहां पर नजर डाल लेते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, ठीक। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि कथन आपको दिया हुआ है, विद्यालय को केवल सीखी गई सामग्रियों के पुनरुत्पादन पर जोर देना चाहिए। यानी स्कूल के अंदर जो टीचर होते हैं बच्चों को जो सिखाते हैं, बार बार उन्हीं को याद कराने पर फोकस करना चाहिए, ठीक है, बार बार उन्हीं को याद कराने पर फोकस करना चाहिए। अच्छा, जब हम लोग स्कूल के अंदर पढ़ते थे, या आप लोग भी मान लीजिए स्कूल के अंदर गवर्नमेंट जॉब लेकर लग जाओगे, तो मान लीजिए बच्चों को आपने कोई चैप्टर पढ़ाया, एक्स वाई जेड कोई भी चैप्टर पढ़ाया, मान लीजिए मैथमेटिक्स का पढ़ाया, जोड़ घटा गुणा भाग पढ़ाई, तो आप लोग क्या काम करते हो, जो यहाँ पर कॉपी किताब होती है, हालांकि अलग से एक्सरसाइज बुक भी मिलती है, गवर्नमेंट की तरफ से भी मिलती है, तो आपने कोई चैप्टर पढ़ाया, चैप्टर के बाद आप कहोगे बच्चे से कि बेटा इस चीज को भी याद कर, मैथमेटिक्स के फॉर्मूले प्रैक्टिस कर, करके घर से ला, या एबीसीडी सिखा दिया अब इसको याद कर। तो पूरा फोकस इसी चीज पर होता है कि हम बच्चों को चीजें याद कराते हैं या होमवर्क या एक असाइनमेंट के रूप में घर से उसे काम करने के लिए दे देते हैं, जबकि ये काम बिल्कुल आपको नहीं करना चाहिए। याद कराने पर उनको, ठीक है, इस प्रकार के असाइनमेंट या होमवर्क आपको बच्चों को नहीं देने हैं। आप क्या होगे सर हम तो बहुत पिसे हुए हैं, हमको तो बहुत मिलते थे, हमें भी बहुत मिलते थे भाई, ठीक है, पिटाई भी बहुत यहाँ पर होती थी जब होमवर्क नहीं करके आते थे, और एक ही बहाना लगता था होमवर्क नहीं करने के ऊपर, क्या कि सर कॉपी भूल गए, मैम कॉपी भूल गए, ठीक है। उसके बाद वो कॉपी फिर मारती थी मैडम दबा दबा के। तो यहाँ पर आपको क्या समझना है कि स्कूल को केवल सीखी गई सामग्रियों को याद कराने पर जोर नहीं देना चाहिए, बच्चों को एक्टिव तौर पर एंगेज करके क्लासरूम में उसको खोजबीन के माध्यम से सीखने के लिए प्रेरित हमको करना चाहिए। जितना बच्चा खुद सक्रिय होगा और खोजबीन के माध्यम से सीखेगा, उतना ही अपने ज्ञान का वो ज्ञान में वृद्धि यहाँ पर करता जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये आपका फॉल्स यानी कि गलत हो गया, तो कथन हमारा गलत हो गया। अब हमें ये नहीं देखना है इसकी सही व्याख्या कर रहा है नहीं कर रहा, क्यों? क्योंकि कथन ही गलत हो गया। अब ये देखना है क्या तर्क सही है या गलत है, इसके ऊपर नजर डालनी है। तर्क इसमें दिया है कि स्मृति ना तो रचनात्मक होती है और ना ही निर्वचनात्मक होती है। देखो यहां पर बात हो रही है आपके मेमोरी की बात हो रही है, किसकी मेमोरी की, दिमाग की बात हो रही है। यार मेमोरी आपकी रचनात्मक यानी कि क्रिएटिव नहीं होती, होती आपकी क्रिएटिव होती है। मान लीजिए आप लोग अगर यहाँ पर Assertion एंड Reason वाले क्वेश्चन कर रहे हो, इनको करने का आप लोग दूसरा तरीका भी ढूंढ सकते हो कि सर इसमें ट्रिक नहीं लग सकती कोई, सर इसमें ये ट्रिक लग सकती है कि पहले हम तर्कों को देखेंगे क्या ये सही है गलत है, फिर उससे मैच करेंगे, या सर हम पहले कथन को देखेंगे और फिर इसके साथ में तर्कों को देखेंगे और फिर देखेंगे सही व्याख्या करता है नहीं करता। सर हम दूसरे सब्जेक्ट में भी इनको यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो आप लोग अगर कोई चीज सीख रहे हो तो उसके अंदर क्रिएटिविटी करोगे या नहीं करोगे? आपकी मेमोरी के अंदर क्रिएटिविटी आएगी या नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी आपकी मेमोरी के अंदर। तो स्मृति क्या होती है? रचनात्मक होती है, ये बात बिल्कुल सही होती है। इसने कहा कि ना तो रचनात्मक होती है ना निर्वचनात्मक होती है, तो ये भी आपका गलत हो गया। दोनों ही भाई ये क्या हो गए आपके, दोनों गलत है। फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो? डीडी के साथ यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है भाई। आज एप्लीकेशन पे क्लास, आज संडे है <laughs> एप्लीकेशन पे आज किसी भी टीचर की क्लास नहीं होती है, संडे को सभी की छुट्टी होती है। अब एप्लीकेशन पर क्लास कल से शुरू होगी, यानी कि मंडे से शुरू होगी, जिसमें मेरी तीन बजे से आपकी क्लास है, ठीक है। संडे वाले दिन आपकी किसी, किसी भी टीचर की क्लास नहीं होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। आप टाइम टेबल देख लिया करो जो एप्लीकेशन में बच्चे पढ़ रहे हैं, संडे को आपको छुट्टी मिलती है उसके अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, अभिकथन आपको दिया हुआ है क्या कि बच्चों द्वारा बचपन जो होता है वो अलग-अलग संस्कृतियों में अलग-अलग तरीके से अनुभव किया जाता है। देखो ये बात, ये क्वेश्चन मैं पहले भी एक बार डिस्कस कर चुका हूं इसी से संबंधित। देखो जो किसी का बचपन है, मान लीजिए आपका बचपन हो, मेरा बचपन हो, या एक्स वाई जेड किसी का भी बचपन हो, ठीक है, इस दुनिया के अंदर है, तो सभी ने अपने बचपन को अलग-अलग तरीके से जिया हुआ है, अलग-अलग समाज में, अलग-अलग संस्कृतियों में जिया हुआ है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, बचपन के अंदर मान लीजिए हम गेम खेलते थे, तो हम गेम ज्यादातर कौन से खेलते थे? जैसे खो खो खेलते थे। एक क्लास के अंदर मुझे बताता है एक ने गिल्ली डंडा भी हम खेलते थे, मैं भी खेला हुआ हूँ गिल्ली डंडा, ठीक है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के कार्ड आते थे, जो अंडरटेकर होता है, ब्रोस, ब्रोक लेसनर होते, उनके कार्ड से हम लोग खेलते थे। आप लोग फोटो खेलते होंगे, जो मान लीजिए गांव के बच्चे हैं, फोटो आते थे शाहरुख, सलमान खान, आमिर खान के, उनसे खेलते थे। कुछ बच्चे यहाँ पर कंचे खेलते थे। कोई यहाँ पर ठीक घर से बच्चा होता था वो स्विमिंग पूल में नहाता था, कोई गरीब घर का बच्चा होता था वो तालाब में या खेतों में जो बोरवेल लगा होता है उसमें नहाता था। तो हर कोई अपने बचपन से गुजरा है और बचपन जो होता है अलग-अलग संस्कृतियों से होकर गुजरता है, चाहे वो सामाजिक आधार पर हो, चाहे वो आपके आर्थिक आधार पर हो, ठीक है। ये बात आप लोग समझ गए। तो बच्चों द्वारा जो बचपन होता है अलग-अलग संस्कृतियों से अलग-अलग तरीके के अनुभव से किया जाता है। ये बात क्या है? ये बात बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर सभी का बचपन एक जैसा तो नहीं रहा, ठीक है, किसी का कुछ रहा है, किसी का कुछ रहा है यहाँ पर, ठीक है। उसके अलावा कारण यहाँ पर दिया हुआ है क्या है कि बच्चों का विकास सार्वभौमिक है, ठीक है, कि बच्चों का विकास यूनिवर्सल है। देखिए एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको बताता हूँ, I hope आप इसको ध्यान से सुनोगे और आपके मतलब की भी ये चीज, ठीक है। अभी परसों जो है आ, मतलब मैं एक फाउंडेशन से जुड़ा हुआ हूँ। वो फाउंडेशन क्या होती है, जो आपके आ, शुगर से संबंधित जो आपकी बीमारी होती है, शुगर पेशेंट जो रहते हैं, जो जिन बच्चों को शुगर रहता है, आपको पता होगा कि जन्म के बाद से एक टाइप वन की आपकी बीमारी बच्चों को लग जाती है शुगर की, और इसके अंदर डेली उनको इंसुलिन दिया जाता है, ठीक है। जिस प्रकार से हम डेली खाना खाते हैं उसी प्रकार से डेली इंसुलिन की यहाँ पर जरूरत होती है।
अब मान लीजिए कोई सक्षम घर से है तो वो तो डेली इंसुलिन ले लेगा, ठीक है, डेली उसका खर्चा भी उठा लेगा। लेकिन जो सक्षम घर से नहीं है, जो बेचारे गरीब आदमी है, तो वो इन बच्चों के लिए कहाँ से इसकी व्यवस्था करे। तो इस प्रकार का एक फाउंडेशन है जो मदद करता है, और उस फाउंडेशन के से मतलब मैं भी जुड़ा हुआ हूँ। और वहाँ पर जो भी इस प्रकार के गरीब बच्चे आते हैं, मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो के स्टार्टिंग में दिया हुआ है। अगर आपके घर परिवार या आसपास में मान लीजिए किसी बच्चों की समस्या है तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर देना। इस प्रकार की चीज़ें उनको यहाँ पर इस फाउंडेशन की तरफ से फ्री में दिलाई जाएगी, ठीक है। तो वहाँ पर अभी मैं जब सैटरडे को गया, एक बड़ा कैंप लगा हुआ था जिसमें बहुत बच्चे आए हुए थे, उनके पेरेंट्स भी आए हुए थे। तो मैं सभी बच्चों से मिल रहा था। बेसिकली वहाँ वहाँ पर जाकर जो आ, इस प्रकार के लोग आते हैं वो कुछ बच्चों को गोद ले लेते हैं, ठीक है। अब मेरे से मत पूछना मैंने कितने बच्चे गोद लिए, तो इस प्रकार के बच्चे गोद ले लेते हैं। तो वहाँ पर एक बच्ची आई सबसे लास्ट में। उस बच्ची को देखने के बाद वहाँ पर जो उसके संस्थापक थे, ठीक है, उन्होंने कहा कि आपको कितनी एज लग रही है इस बच्चे की। तो मैंने कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा सात या आठ साल तक की लग रही होगी। सात या आठ साल तक की मैंने उम्र बताई उस बच्चे की, बिल्कुल मुरझाई हुई लग रही थी। तो मैंने कहा इतनी उम्र होगी? कह रही इसकी उम्र सोलह साल है। सोचो सोलह साल की बच्ची इतनी, मतलब अगर मैं हाइट की भी बात करूं तो इतनी हाइट में थी और सात या आठ साल से बिल्कुल बड़ी नहीं लग रही, सिर्फ सोलह साल की थी। क्यों? क्योंकि जो उसको शुगर हुआ था, शुगर से उसकी जो किडनी के ऊपर प्रभाव पड़ा और उसकी किडनी फेलियर हो गई, किडनी फेल हो गई उसकी बेचारे की, ठीक है। तो शुगर से जो बाकी के हमारे ऑर्गन होते हैं उन पर प्रभाव पड़ता है। तो बच बच्चों का विकास सार्वभौमिक है, यूनिवर्सल है, ये जरूरी नहीं है। इस प्रकार की बच्ची जिसकी उम्र सोलह साल है और जिसको इस प्रकार की बीमारी थी, उसके ऑर्गन पर प्रभाव डाला, तो उसका विकास यहाँ पर शारीरिक तौर पर नहीं हुआ, तो उसका शारीरिक विकास नहीं हुआ। सामाजिक विकास उसका हम लोगों से उसने सही से इंटरेक्ट नहीं करा तो सामाजिक विकास नहीं हुआ। स्वयंगात्मक विकास तो उसका बिल्कुल ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब इस प्रकार से वो बच्ची पूरे टाइम बीमार रहेगी, बचपन से इस तरीके से रहेगी, तो इमोशनली रूप पर टूटी रहेगी। और रहा उसका मानसिक विकास, वो तो उससे ज्यादा बात करेंगे तभी यहाँ पर पता चलेगा। तो बच्चों का विकास सार्वभौमिक है, ये बात यहाँ पर गलत है। और अगर किसी प्रकार का आपके घर परिवार रिश्तेदार में अगर कोई इस प्रकार के बच्चे हो तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर देना, ठीक है। और जितना भी मतलब उनके लिए किया जाएगा मैं वहाँ पर उनके लिए करूँगा, क्योंकि इस प्रकार के जो फाउंडेशन होती है वो उनके लिए यहाँ पर आपकी जुड़ी रहती है, ठीक है। तो ये बच्चों का विकास सार्वभौमिक है, ये वाली बात यहाँ पर गलत है। लेकिन अलग-अलग समाज, अलग-अलग संस्कृतियों से बच्चा सीखता है, ये बात बिल्कुल ठीक है, ए सही है, लेकिन आर यहाँ पर गलत है। तो थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। सर मेरे फादर को शुगर है लेकिन वो डेली इंसुलिन लेते हैं। हाँ, मतलब इसके अंदर क्या होता है, मान लीजिए आपके फादर को है, तो मान लीजिए बड़ा जो आदमी है एक बार को झेल जाएगा, अपने आप इंसुलिन ले लेगा, ठीक है, अपने आप अपना ख्याल रख लेगा। छोटा बच्चा कैसे रखेगा? छोटे बच्चों को तो डेली ऐसा लगेगा कि पता नहीं मुझे क्या इंजेक्शन सा लगाया जा रहा है, पता नहीं रोज रोज मुझे क्या लिया जा रहा है, मैं दूसरे बच्चों से अलग हूँ क्या, मम्मी वो तो उसके तो नहीं लगता, उसके भी नहीं लगता, मेरे ही ऐसा क्यों लगता है। तो छोटे बच्चे के साथ ही बड़ी दिक्कत होती है। और जैसे जैसे मान लीजिए बच्चा बड़ा हो जाता है, अट्ठारह साल बीस साल का हो जाता है, अपने वो काम धंधे पर लग जाते हैं और इस प्रकार से तब उनको इतनी दिक्कत नहीं आती, ठीक है। फिर उसके साथ वो रहना सीख जाते हैं। बट शुरुआत में बड़ी मुश्किल होती है जो बच्चों का जो बचपन होता है, ठीक है। इसलिए मैंने कहा वो सार्वभौमिक नहीं है, ए सही है, आर गलत है। और मैंने बता दिया, अगर किसी को समस्या हो तो व्हाट्सअप नंबर पर भाई मैसेज कर देना, मेरी तरफ से जितनी हेल्प की जाएगी वो यहाँ पर मैं करूंगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया है, लेकिन ध्यान रखना जो गरीब बच्चे हैं उन्हीं को करना, क्योंकि मैंने देखा हुआ है जब इस प्रकार की चीजें चलती है, जो अच्छे खासे घर से भी लोग होते हैं ना, वो भी इस प्रकार की चीजें कर लेते हैं, तो गरीब जो बच्चे रहते हैं उनका हक मार लेते हैं। तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ऐसा मत करना, जो वाकई में जरूरतमंद है उसके लिए आप लोगों को ये काम करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। करते हैं भाई, अभिकथन आपके सामने दिया हुआ है क्या कि शिक्षकों और साथियों जैसे अधिक जानकार अन्य लोगों के साथ बातचीत करने से शिक्षार्थियों की उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और मार्गदर्शन प्रदान कर सकती है। बिल्कुल ठीक बात है। मान लीजिए आप लोग हो, आपके साथ आपके पेरेंट्स है, आपका टीचर है, या आपसे ज्यादा आपके सीनियर लोग हैं, अगर उनको उनसे कोई आप चीज सीख रहे हो या वो आपको कोई चीजें सिखा रहे हैं, ठीक है, चाहे सामाजिक तौर पर सिखा रहे हो, चाहे आपका मानसिक विकास कर रहे हो, एक्स वाई जेड कुछ भी कर रहे हो, या मान लीजिए आपके घर के अंदर कोई पहलवान वगैरह हो, आपको कुश्ती वगैरह सिखा रहे हो, शारीरिक विकास करा रहे हो, वर्कआउट करा रहे हो, तो जो भी आपसे ज्यादा जानकार लोग हैं, जिनको बोला जाता है M K O, more knowledgeable other, ठीक है, तो उनके साथ रहने से कहते हैं ना कि संगति का असर पड़ता है, तो ऐसे लोगों के साथ संगति में रहने से आपका जो डेवलपमेंट होगा उसके जितने भी आयाम होंगे वो आपके डेफिनेटली बढ़ेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका ट्रू यानी कि ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, समझ गए आप लोग। अब इसमें कारण क्या दिया है कि सामाजिक संपर्क सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है। सामाजिक संपर्क, जैसा आप लोग समाज के संपर्क में आए, जैसे समाज के अंदर मैं आपका टीचर हो गया, ठीक है, तो जैसे छोटा बच्चा होता है स्कूल में जाता है, अपने टीचर से मिलता है, आसपास के दोस्तों से मिलता है, तो जैसे वो समाज से संपर्क करता है तो उसके सीखने में और उसके विकास में बढ़ोतरी होती है नहीं होती? बताओ, बढ़ोतरी हो रही है नहीं हो रही है? जो मैं वीडियो आपको करा रहा हूं यहाँ पर, बताओ हो रही है, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, तो दोनों ठीक है। क्या है? दोनों आपके ठीक है। अगर दोनों ठीक है तो क्या ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है नहीं कर रहा? सामाजिक संपर्क सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है, इसलिए शिक्षक और साथियों जैसे अधिक जानकार लोगों के साथ बातचीत करनी चाहिए, उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और प्रदान करना चाहिए। तो दोनों सही है और इसकी सही प्रकार से, अरे इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है, कहा है मैं तो लगा दिया दोनों सही है और इसकी सही व्याख्या है, तो सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। वो ज्यादातर पहले पर आता है ना, ये दोनों ठीक है, सही प्रकार से व्याख्या करता है, ठीक है, तो इसका सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। समझ गए आप लोग इसको? सर आपकी सीडीपी की क्लास कब कब चलती है? भाई सीडीपी की क्लास या जितनी भी क्लास है यूट्यूब पर मेरी डेली आठ बजे चलती है, 8 पीएम चलती है, ठीक है, मतलब मंडे बृहस्पतिवार तक, शुक्रवार शनिवार को पेपर टू की चलती है और एप्लीकेशन पर एमडब्ल्यूएफ में तीन बजे चलती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। कथन आपके सामने दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है?
एक अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों को संप्रत्यय की समझ यानी कंसेप्ट की समझ पाने के लिए अधिगम करने हेतु अभिप्रेरित यानी कि मोटिवेट करना चाहिए। अब मान लीजिए आप लोग यहाँ पर कोई कंसेप्ट सीख रहे हो, यही वाला कंसेप्ट सीख रहे हो, Assertion एंड Reason वाला कंसेप्ट सीख रहे हो, तो इसको आ, इसकी समझ पाने के लिए अधिगम करने हेतु यानी कि इसको सिखाने के लिए आपको मोटिवेट करना चाहिए। अब आपको मोटिवेट करूं या नहीं करूं, यह कह दूं कि रोज रोज आ जाते हो, तुम्हारे बस की पढ़ना वढ़ना तो कुछ है नहीं, ठीक है, क्या पास करोगे तुम एग्जाम, ये तो छोटा सा एग्जाम है, अपने आप सेल्फ स्टडी से पास हो जाएगा, तुम बेकार हो क्या, तुम्हारे बस की ये वाले क्वेश्चन नहीं हो रहे क्या Assertion एंड Reason वाले, छोटा बच्चा भी कर देगा, तुम इतने बड़े बागड़ बिल्लो से नहीं हो रहे, ठीक है, जाओ फैल जाओ कहीं पर जाके। तो इस प्रकार से अगर मैं ये वाली बात कहूंगा या मेरे जैसा ऐसे कोई टीचर कहेगा, मैं कह नहीं रहा हूं, एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो समझ लेना वो आपको मोटिवेट नहीं करेगा, आपको डिमोटिवेट कर देगा। तो आपको क्या कर देगा, डिमोटिवेट कर देगा। लेकिन टीचर को इसके लिए क्या करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए कि कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, अरे ये नया कंसेप्ट ही तो है Assertion एंड Reason का, कोई बड़ी बात थोड़ी है, मैं आपको समझाता जाऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराऊंगा, आराम से पेपर के अंदर उड़ा दोगे। तो पहली वाली बात बढ़िया लगी थी या ये वाली बात बढ़िया लगी है? ये वाली बात बढ़िया लगी है ना, ठीक है। पहली वाली बात पर तो गाली लिखना शुरू कर दिया होगा अभी तक, लेकिन ध्यान से देख लो कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। इसलिए टीचर को क्या करना चाहिए, उसको मोटिवेट यानी कि अभिप्रेरित करना चाहिए कोई भी कंसेप्ट की समझ को बनाने के लिए, उसको सिखाने के लिए, ठीक है। अब इसमें तर्क क्या दिया है, अधिगम जो होता है, जो लर्निंग होती है, अधिक प्रभावशाली और अर्थपूर्ण होती है अगर वो महारत उन्मुखी हो, यानी कि यहां पर बात हो रही है आपके मास्टरी ओरिएंटेड हो। देखिए एक बात आपके सामने मैं बता दूं, अगर कोई भी कंसेप्ट आप सीख रहे हो या किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हो या कुछ भी अगर आप लोग काम कर रहे हो, अगर आप लोग उसमें मास्टरी करने के लिए पढ़ रहे हो, उस सब्जेक्ट में उस चीज में निपुणता हासिल करने के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है, उस चीज में निपुणता हासिल करने के लिए, बेस्ट करने के लिए आप लोग पढ़ रहे हो, ठीक है, तो समझ लेना वो आपकी मास्टरी ओरिएंटेड अप्रोच होती है जो सबसे बढ़िया रहती है। अब आपको इसमें ये नहीं देखना कि भाई सीटेट का एग्जाम है, सीटेट के एग्जाम में तो मुझे 150 में से 90 नंबर लेकर आने हैं, तो आप लोग यहाँ पर परफॉर्मेंस के लिए पढ़ रहे हो कि बस 190 नंबर आ जाए, या फिर कुछ बच्चे सोच रहे हैं मैं तो 150 में से 150 लेकर आ जाऊंगा, ठीक है, तो आप लोग परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर पढ़ रहे हो, तो ये आपकी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड अप्रोच होती है। लेकिन मास्टरी ओरिएंटेड अप्रोच होती है कि नंबर तो मेरे जितने भी आए, लेकिन इस सब्जेक्ट की गहनता से मुझे यहाँ पर नॉलेज लेनी है, ठीक है। एक आपका फेलियर अवॉइडेंस अप्रोच होता है जिसमें आपको बस ये पूरा फोकस रहता है कि भगवान कुछ मत दिला, बस नब्बे दिला दे, अगर मेरे नब्बे आगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखनी है कि आपको सब्जेक्ट में निपुणता हासिल करनी है, मास्टरी ओरिएंटेड अप्रोच का यूज करना है। तो ये बात बिल्कुल क्या है, ये बात बिल्कुल ठीक है, तो दोनों यहां पर आपके ठीक है। इसलिए अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों को कंसेप्ट की समझ पाने के लिए उसको मोटिवेट करना चाहिए, दोनों ठीक है, और इसकी सही प्रकार की व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट आंसर इसका यहां पर आपका सही हो जाएगा, बिल्कुल ठीक बात, ठीक है।
ये कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो सर, पेपर टू के लिए या वन के लिए? अरे भाई ये ये दोनों के लिए होता है, पेपर फ़र्स्ट भी हो पेपर सेकंड। सीडीपी जो होती है पेपर फ़र्स्ट भी होता है, पेपर सेकंड भी होता है। Assertion एंड रीजन के जो क्वेश्चन होते हैं पेपर फ़र्स्ट भी पेपर सेकंड दोनों के अंदर इसी प्रकार के पूछे जाते हैं, ठीक है। कैसे कैसे सवाल पूछते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर एक और क्वेश्चन आ गया। अभिकथन दिया हुआ है कि लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत में जो बच्चे होते हैं वो कार्य को उनके परिणाम के आधार पर अच्छा या बुरा समझने से इस समझ पर पहुँचते हैं कि नियम और कानून नम्य है, यानी कि फ्लेक्सिबल है, यानी कि जो आपके रूल्स और लॉज है वो आपके फ्लेक्सिबल है और वो चेंजेबल है, यानी कि वो बदले जा सकते हैं। अब देखिए, एक तो मैंने कहा, एक तो आपके पेडागोजिकल क्वेश्चन आते हैं जो सीधा आपकी समझ पर आधारित क्वेश्चन होते हैं, दूसरे आते हैं आपके टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन, और वहाँ पर भी जो भी आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हो, जैसे मान लीजिए लॉरेंस कोलबर्ग की आपने थ्योरी पढ़ी, नैतिक विकास सिद्धांत पढ़ा, तो इस थ्योरी को इतना डिटेल में समझकर आपको पढ़ना है। अगर इस प्रकार का Assertion एंड Reason वाला क्वेश्चन आएगा तो आप उसका गलत ना दे सको आंसर। अब क्वेश्चन ये नहीं आएगा कि कोलबर्ग ने कितनी अवस्थाएँ दी थी या किस अवस्था में क्या होता है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका अभिकथन दिया हुआ है, इस कथन के मुताबिक जो नियम और कानून होते हैं वो फ्लेक्सिबल है, उनको बदला जा सकता है, बिल्कुल ठीक बात है। लॉरेंस कोलबर्ग ने तीन लेवल दिए थे, pre conventional level, conventional level और पोस्ट कन्वेंशनल लेवल। और जो तीसरा लेवल था पोस्ट कन्वेंशनल लेवल, इस लेवल के अंदर बच्चे के अंदर ये समझ आ जाती है कि हमें जो है जरूरत पड़ने पर अगर हमें लग रहा है कि ये समाज के लिए ठीक नहीं है कानून या हमारे लिए ठीक नहीं है, तो ऐसे कानून को तोड़ देना चाहिए, ऐसे नियमों को बदला, बदल देना चाहिए। तो ये समझ बच्चे के अंदर आ जाती है, कौन सी, post conventional, post conventional level के अंदर ये वाली समझ बच्चे को आ जाती है। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका ट्रू हो जाएगा, ठीक है। अब कारण क्या दिया है कि लॉरेंस कोलबर्ग का तर्क है कि नैतिक विकास जो होता है वो क्रमिक रूप से चरणों में होता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है। वो कैसा होता है, अलग-अलग स्टेजेस में अलग-अलग लेवल में होता है। तीन लेवल मैंने आपको बताया, ठीक है, प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल। इन तीनों की दो दो अवस्थाएँ होती है और इन छह अवस्थाओं से होकर गुजरकर बच्चा अपना नैतिक विकास करता है। इसलिए आपका नैतिक विकास क्रमिक रूप से अलग-अलग अवस्थाओं से होकर गुजरता है। और इसलिए अगर बच्चे के दिमाग में ये चीज आ रही है कि नियम कानून को बदला जा सकता है, तोड़ा जा सकता है, ये बात बिल्कुल ठीक है, तो दोनों सही है और ये, ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है। फर्स्ट आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। सर बोलिए ना, मुझे आपका ऑनलाइन क्लास लेना है, कैसे लूँ, मुझे नहीं आता है लेना। ज्योति मिश्रा, भाई आप प्ले स्टोर से SACHIN ACADEMY official application को डाउनलोड कर लेना और वहां पर आपको कोर्स मिल जाएगा CTET वाला, ठीक है। चलिए बढ़ते भैया आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, सही विकल्प का चयन करिए। करते हैं, अभिकथन दिया हुआ है आपके सामने, शिक्षकों को सार्थक वातावरण बनाना चाहिए, ठीक है, इस प्रकार का मीनिंगफुल एनवायरनमेंट यहां पर बनाना चाहिए जिसमें सभी बच्चों की सक्रिय भागीदारी और एंगेजमेंट यहां पर हो सके। अब देखो हमारी क्लासरूम का वातावरण कैसा बना हुआ है, सक्रिय बना हुआ है। जो जो मैं आपके सामने क्वेश्चन करा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, सभी को समझा रहा हूँ, और आप लोग जो आंसर दे रहे हो तो यहाँ पर चैट बॉक्स में अपना आंसर लिखते जा रहे हो, ठीक है। कमेंट बॉक्स में अपनी अभी जो लाइव चैट चल रही है तो अपने आंसर भी लिख रहे हो।
तो यहाँ पर क्या हो रही है, आप लोग यहाँ पर बच्चे जो है सक्रिय रूप से भागीदारी दिखा रहे हो, एक्टिव रूप से पार्टिसिपेशन कर रहे हो, ठीक है। पोल के अंदर आंसर दे रहे हो, वरना कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बता रहे हो, ठीक है। तो इस प्रकार का वातावरण सही है नहीं सही है? अगर मान लीजिए आप लोग इसका आंसर नहीं देते तो थोड़ी क्लास आपको शायद बोरिंग लग सकती थी, ठीक है। तो ये बात क्या है, ये बात बिल्कुल यहाँ पर ट्रू है, यानी कि सही है। अब कारण क्या दिया है कि सभी बच्चे आंतरिक रूप से सीखने के लिए प्रेरित यानी कि मोटिवेट होते हैं और सीखने में सक्षम होते हैं, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। मैं इतनी बात की यहाँ पर गारंटी ले सकता हूँ, आप लोगों में से जितने लोग वीडियो देख रहे हो ज्यादातर बच्चे, ठीक है, 98% बच्चे या 99% भी बच्चे इंटरनली रूप से मोटिवेटेड होंगे कि हमें सीटेट का एग्जाम पास करना है, उसके बाद जॉब वाला एग्जाम पास करना है और सरकारी नौकरी लेनी है ताकि अपनी जिंदगी को यहाँ पर सुधार कर सके, बदलाव कर सके। कोई इस प्रकार से बाह्य कारकों के ऊपर यानी एक्सटर्नल फैक्टर के ऊपर ध्यान नहीं दे रहा होगा कि बस एक बार सीटेट का पास हो जाए, मेरी शादी नहीं हो रही थी तो कम से कम शादी हो जाएगी, ठीक है। अभी मैं पिछले से पिछले वाले सीटेट के अंदर एक न्यूज आई, दो की एक लड़का लड़की की शादी पक्की हो गई, लड़के का सीटेट का एग्जाम पास हो गया, बिहार की घटना थी। तो लड़के ने कह दिया, उसके पिताजी ने आ, कुछ ऐसी खबर आई थी कि हमारे लड़के का सीटेट पास है, अब तुम गाड़ी लेंगे, सीटेट के एग्जाम से गाड़ी। तो आपको ध्यान रखना है, आपको आंतरिक रूप से पढ़ाई करनी है, जो भी करनी है, ठीक है। तो ये भी आपका ठीक है, इसलिए शिक्षकों को ऐसा एनवायरनमेंट देना चाहिए जहाँ बच्चों की सक्रिय भागीदारी बढ़ सके। तो दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है, और इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है, तो सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, ये रहा अगला क्वेश्चन। अभिकथन आपके सामने आ गया, विद्यार्थियों को विभिन्न अधिगम रणनीतियों का उपयोग कब, कहां और क्यों करना है, इसके बारे में स्वनियामक ज्ञान यानी कि यहां पर बात दी हुई है सेल्फ रेगुलेटरी नॉलेज की बात दी हुई है। कौन सी? सेल्फ रेगुलेटरी नॉलेज सिखाया जाना चाहिए। अच्छा एक बात बताऊं मुझे, जो आप लोग यहाँ पर सीख रहे हो या जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है, तो मेरे सिखाने के, के अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं और आप लोगों के सीखने का अलग-अलग प्रकार हो सक-, हो सकते हैं। जैसा आप लोगों ने देखा होगा, एक आपका आता है लर्निंग स्टाइल आता है, ठीक है, सुना है आप लोगों ने लर्निंग स्टाइल? तो लर्निंग स्टाइल कई कई प्रकार की होती है। फिलहाल मैं आपको तीन प्रकार की लर्निंग स्टाइल बताता हूँ। कोई आदमी देखकर सीखता है, कोई आदमी सुनकर सीखता है और कई आदमी खुद करके सीखता है। आप लोगों में से, अ, बहुत से एक से ज्यादा भी करते होंगे, खाली एक वाला भी करते होंगे, ठीक है। तो आप लोगों की लर्निंग स्टाइल अलग-अलग प्रकार के हैं। कोई आराम से मौन पढ़ना पसंद करता है, साइलेंट होकर पढ़ना पसंद करता है, कोई बोलते बोलते पढ़ना पसंद करता है। उसी प्रकार से सीखने की जो आपकी टेक्निक होती है वो भी सभी बच्चों से अलग देखने को मिलेगी, इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाए जाएंगे और टीचर भी अलग रणनीतियों के माध्यम से आपको पढ़ाता है। तो इससे क्या होता है, बच्चा अपने आप को सेल्फ रेगुलेट करता है अलग-अलग अधिगम रणनीतियों का उपयोग, और फिर बच्चों को पता होता है कि अगर मान लीजिए, जैसा आपने देखा होगा कुछ क्वेश्चन के अंदर मैथमेटिक्स के अंदर ट्रिक लगती है और कुछ क्वेश्चन आपके एज it is आ जाते हैं। तो जिन क्वेश्चन में ट्रिक लगनी है आपको वो क्वेश्चन ध्यान आ जाता है कि इस क्वेश्चन को आती है ये वाली ट्रिक लगानी है। तो आप लोग क्या काम करते हो, अपने आप को सेल्फ रेगुलेट कर लेते हो कि जैसे ही क्वेश्चन आए ट्रिक लगा देंगे, आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर आपका ट्रू हो जाएगा।
कारण इसमें दिया है कि एक अधिगम रणनीति को बनाए रखने और उसे नियोजित करने की संभावना बढ़ जाती है यदि विद्यार्थी को पता है कि इसका उपयोग कब, कहाँ और क्यों करना है। ये बात भी बिल्कुल ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा, मान लीजिए न्यूमेरिकल का कोई क्वेश्चन आ गया, कोई न्यूमेरिकल आ गया मैथमेटिक्स का, आपको लगा अरे इसमें तो ये वाली ट्रिक लगती है, ट्रिक लगा दो। जैसे मान लीजिए कोई क्वेश्चन आया, अरे नहीं ये तो पूरा डिटेल में करना पड़ेगा, तो आपको पता लग जाता है जो क्वेश्चन आया उसमें किस प्रकार की अप्रोच आपको यूज करनी है। तो ये आपकी ये भी ठीक है, इसलिए बच्चों को इस चीज की रणनीतियों का उपयोग कब कहाँ करना है ये करना कराना चाहिए और इसी जिससे उसकी स्वनियामक ज्ञान है उसको सिखाना चाहिए। तो दोनों सही है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है। और आप लोग किसके साथ जा रहे हो, आप लोग यहाँ फर्स्ट के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक। ज्यादातर सही आंसर दे रहे हैं, क्या बात है इसकी वजह, ठीक है। आप लोगों ने पहले क्वेश्चन कर रखे हैं, नोट्स के अंदर देख रखे हैं, या फिर मैं सही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अभिकथन दिया हुआ है कि विद्यालय पाठ्यक्रम यानी कि जो आपका स्कूल का जो करिकुलम होता है, ठीक है, जो स्कूल का करिकुलम होता है और कैसा होता है, ये आपका कठोर होना चाहिए, लचीला होना चाहिए, कमेंट बॉक्स में बताओ। तो स्कूल के करिकुलम को विद्यार्थियों के सांस्कृतिक ज्ञान को उचित स्थान और उसको मूल्य देना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए आप लोग जब स्कूल के अंदर जाओगे, अगर मान लीजिए आपको अपना होम टाउन मिल गया, आपका स्टेट मिल गया, तब तो मेरे ख्याल से कोई इतनी बड़ी दिक्कत नहीं होगी। स्टेट में भी ये देख लेना कि भाई आपको यूपी या बिहार जैसे बड़े स्टेट ना मिल जाए, ठीक है, वरना आप लोग देखोगे पश्चिमी यूपी में देखोगे और पूर्वांचल यूपी में देखोगे तो बहुत अंतर देखने को मिल जाता है, संस्कृति में भी बहुत अंतर देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको इस प्रकार का आसपास का कोई स्कूल मिल गया तब तो कोई दिक्कत नहीं होगी। मान लीजिए आपकी जॉब के के अंदर लग गई और आपकी पोस्टिंग नॉर्थ ईस्ट के अंदर होगी, असम, मेघालय, त्रिपुरा वगैरह, या आपकी साउथ की जो राज्य है वहां हो गई, तो आप लोग देखोगे वहां की संस्कृति अलग प्रकार की है, आपकी संस्कृति से अलग प्रकार की संस्कृति, अलग प्रकार से भाषा है, अलग प्रकार से व्यवहार है उनका। तो आपको ध्यान रखना है कि जो स्कूल का जो करिकुलम हो गया, स्कूल का सिलेबस हो गया, इनफैक्ट आप लोगों का जो टीचिंग मेथड्स हो गया, उसमें जिस भी संस्कृति से संबंधित कोई बच्चा आपकी क्लासरूम में होगा उसको आपको उचित स्थान देना है, उसकी संस्कृति को महत्व देना है, उसकी मातृभाषा को आपको महत्व देना है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल आपका ट्रू यानी कि सही आपका हो जाएगा, ठीक है। ये वाला काम मत कर देना, अरे तू तो मेरी तरफ का ही है, अरे तू तो बागपत का है, तू आगे आके बैठ, कोई दिक्कत हो तो मुझे बताइए, ये वाला काम मत कर देना। सभी बच्चों को समान मानना है, कोई भेदभाव किसी भी भाषा के आधार पर, सामाजिक आर्थिक तौर के आधार पर नहीं करना है एज ए टीचर आपको, ठीक है। अब कारण क्या दिया हुआ है कि विद्यार्थियों को उनकी सांस्कृतिक पहचान को बनाए रखने के लिए समर्थन प्रदान करना, सीखने की प्रक्रिया को सुगम यानी कि हेल्प करता है, बिल्कुल ठीक करता है। तो इसलिए जो उनकी सांस्कृतिक पहचान है, जिस भी कल्चर से वो जुड़े हो, तो उसको आपको हमेशा क्या काम करना चाहिए, अप्रिशिएट उसको करना चाहिए। तो ये भी आपका ठीक है, इसलिए ये जो बच्चे के सांस्कृतिक ज्ञान है उसको उचित स्थान और मूल्य देना चाहिए, इसलिए आपका दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या करता है। फर्स्ट आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है।
चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डालते हैं, ठीक है। लचीला पाठ्यक्रम होना चाहिए, क्या मैं सही हूँ? अनुज सिंह बिल्कुल ठीक, अनुज सिंह आप लोग यहाँ पर ठीक हो। जो करिकुलम होना चाहिए वो आपका लचीला यानी कि फ्लेक्सिबल होना चाहिए, बिल्कुल ठीक आप लोगों ने आंसर दिया। वो कभी भी आपका कठोर यानी कि रिगिड नहीं होना चाहिए, ठीक है, कि एक बार बना दे तो बना दिया, समझ में आ गया तो ठीक है, वरना बाहर में जाए, ठीक है, वो वाला नहीं, नहीं करना। जो भी करिकुलम हो, जो भी आपका सिलेबस हो, वो बच्चे की क्षमता के अकॉर्डिंग हो, जिसमें बदलाव किया जा सके बच्चे के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखे, सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ गया। अभिकथन आपके सामने दिया हुआ है कि चार वर्ष की जो रिया है वो लंबे और चौड़े दो बर्तन में एक ही समय में समान मात्रा में पानी डालते समय बर्तनों की ऊंचाई और चौड़ाई को एक ही समय में ध्यान में नहीं रख पाती है। दो बर्तन ले लेता हूं, या ले लो दो बर्तन। देखो, एक तो ये बर्तन ले लिया मैंने चौड़ा, ठीक है, ये बर्तन ले लिया मैंने चौड़ा, और एक बर्तन ले लिया मैंने लंबा, ठीक है। अब पता नहीं ये लंबा बर्तन गिलास जैसा तो लग नहीं रहा, लेकिन जो भी कुछ है। अब इसके अंदर जो यहाँ पर रिया है, तो रिया ने क्या काम करा, इनके अंदर दोनों में समान मात्रा में यहाँ पर पानी डाल दिया, ठीक है। ये समान मात्रा में दोनों के अंदर आपका पानी डल लिया है, ये दोनों के अंदर पानी डल लिया, ठीक है। आगे क्या कहता है वो, लेकिन उसमें पानी डालते समय बर्तनों की ऊंचाई और चौड़ाई को एक ही समय में ध्यान नहीं रख पा रही है। बिल्कुल ठीक बात है। जैसे अभी आप लोगों ने जो शुरुआत में मैंने एक कंसेप्ट बताया कंजर्वेशन का, यानी कि संरक्षण का, कि जो बच्चा होता है जब किसी चीज की शेप और साइज में चेंज कर दे बट क्वांटिटी सेम रहे, इस कंसेप्ट को बच्चा नहीं समझ पाता। इनफैक्ट जितने भी कंसेप्ट यानी कि संक्रियाएं होती है उनको बच्चा नहीं समझ पाता, तो वो आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज होती है। कौन सी होती है? प्री ऑपरेशनल स्टेज, यानी कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है, जब बच्चा आपका दो साल से लेकर सात साल तक का होता है। तो यहाँ पर ये चार वर्ष की रिया है, तो आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर है, इसलिए यहाँ पर जो बच्चे हो कंजर्वेशन के कंसेप्ट को समझ नहीं पा रही है। अच्छा, जो कल क्लास होगी, कल क्लास के अंदर मैं आपको जीन पियाजे से संबंधित क्वेश्चन लूंगा, ठीक है। जीन पियाजे से संबंधित जो आपके टॉपिक वाइज क्वेश्चन है, जैसे आज मैंने Assertion and Reason से लिया, कल आपको जीन पियाजे के क्वेश्चन लूंगा। जीन पियाजे से रिलेटेड जितने क्वेश्चन बनते हैं वो इस प्रकार से अलग-अलग जो टॉपिक होते हैं वो एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। ये कल से आपकी टॉपिक वाइज सीरीज चलेगी, ठीक है। तो यहां पर बिल्कुल ठीक है, ये आपका ट्रू हो जाएगा। अब कारण इसमें यह दिया है कि जीन पियाजे के अनुसार जो रिया है वो संज्ञानात्मक विकास के पूर्व संक्रियात्मक चरण में है, जो मैंने कहा प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर है, इसलिए बच्चे ने इस कंसेप्ट को समझा नहीं है। तो दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है। फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। समझ गए आप लोग इसको, फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है। क्वेश्चन स्टडी पॉइंट उंगली लगा के कर रहे हैं ये। <laughs> चलो अगला क्वेश्चन देखो, सामने आपकी स्क्रीन पर क्या दिया हुआ है। अभिकथन क्या है कि किसी संप्रत्यय पर चर्चा करते समय, यानी कंसेप्ट पर चर्चा करते समय, अब कंसेप्ट आज क्या है, कंसेप्ट आज मैं आपको बता रहा हूं Assertion and Reason वाला, ये कंसेप्ट मैं आपको सिखा रहा हूं। उसके समय अध्यापिका को विभिन्न परिवेशों से संबंधित उदाहरण देने चाहिए।
ध्यान रखना, जब भी बच्चों को आप कोई कंसेप्ट सिखा रहे हो एज ए टीचर, आपको उदाहरण और गैर उदाहरण बच्चों को दोनों ही देने चाहिए। तो ये बात क्या है, बिल्कुल ठीक है। और आपको पता है मैं जो आपको एग्जाम्पल देता हूँ वो आपके जीवन से कनेक्ट करने वाला एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। तो ये ऐसे नहीं है कि मैं खाली आपको अपने तरीके से देता हूँ, ये इस प्रकार की काफी ट्रेनिंग्स होती है जिसमें बताया जाता है कि छोटे बच्चों को ऐसे ऐसे पढ़ाना होता है, थोड़ा बच्चा बड़ा होता है उसको ऐसे पढ़ाना होता है। तो वही के ज्ञान से, वही के अनुभव से मुझे ये सब चीज़ पढ़ाने की नॉलेज हुई थी, उसी के आधार पर मैं अब आप लोगों को बागड़ बिल्लो को यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो उससे संबंधित उदाहरण और गैर उदाहरण देनी चाहिए, क्योंकि देखो एक तो होती है नॉलेज, एक होता है पढ़ाना। तो पढ़ाने के दौरान बहुत सारी चीजें होती है, आप लोगों को अभी पता नहीं चलेगा, जब आपकी गवर्नमेंट जॉब लगेगी तब आपको पता लगेगा, अलग अलग ट्रेनिंग्स होगी कि मतलब कितनी बढ़िया बढ़िया अप्रोच आ रखी है आज की डेट के अंदर बच्चों को पढ़ाने के लिए, ठीक है। वो सब ट्रेनिंग के बाद में आपको पता लगेगा और नो डाउट उसके बाद आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, आप वहां पर उदाहरण भी दोगे, कंसेप्ट पढ़ाते समय गैर उदाहरण भी दोगे, डेली लाइफ से कनेक्ट भी करोगे। तो ये क्या है, ये आपका बिल्कुल यहाँ पर ट्रू है, यानी कि सही है। तर्क इसमें यह दिया है कि जो अधिगम करता है, यानी कि जो लर्नर्स है, यानी कि जो आप लोगों बच्चे हो, वो शिक्षा के साथ एक जुड़ाव की भावना विकसित कर पाते हैं अगर उनके सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश से संबंधित उदाहरण और अनुभवों को चर्चा में शामिल किया जाता है। जो बात मैंने आपको अभी बताई और जो एग्जाम्पल के जिस आ, मेरी वाली जो रणनीति होती है पढ़ाने की, उसके माध्यम से मैं आपको कराता हूं, ये बिल्कुल आपकी सही है। और ये इसलिए आपकी सही प्रकार से व्याख्या कर रही है कि परिवेशों से संबंधित उसको उदाहरण देनी चाहिए, दोनों सही है और आर एक ही सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है। फर्स्ट आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। सर मुझे कोर्स लेना है, क्या करें? दीक्षा गौतम भाई, इसलिए मैं वीडियो के स्टार्टिंग में, वीडियो के एंड में कोर्स की पूरी डिटेल आपको बता देता हूँ। इनफैक्ट एक वीडियो भी बना रखी है, Sachin academy official application play store से डाउनलोड कर लो, वहां से आपको कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पर, अभिकथन क्या दिया हुआ है, शिक्षकों को निरंतर अपने स्वयं के रूढ़िवादिता और पूर्वाग्रहों पर चिंतन करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? मान लीजिए अगर मैं आप लोगों से ये कहूँ कि तुम पागल हो क्या, रोज रोज यहाँ पर मुंह उठाने आ जाते हो, तुम्हें कोर्स की भी नहीं पता, एक बार मैंने कोर्स बता दिया फिर भी तुम बेवकूफ हो गया, गधों की तरह रोज रोज क्वेश्चन पूछते रहो, बेकार है। अरे इतना तो छोटा बच्चा कर लेगा जितना तुम्हें कोर्स पूछना नहीं आ रहा, ठीक है, बिल्कुल तुम गए गुजरो, इतनी सी बात तुम्हें समझ में नहीं आ रही। मतलब मैं ऐसा दिल से नहीं कह रहा, ऐसा आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ किस प्रकार का मैंने आप लोगों के प्रति एक पूर्वाग्रह बना लिया, किनको कुछ नहीं आता, ये बेवकूफ है, निठल्ले है, एक निमकम में एक नंबर के। तो इस प्रकार के पूर्वाग्रह एक टीचर को बनाने चाहिए नहीं बनाने चाहिए? आप लोग खुद बताओ, नहीं बनाने चाहिए ना। तो इस प्रकार के पूर्वाग्रह पर टीचर को चिंतन करना चाहिए, अरे नहीं ये बच्चे है पढ़ने आया, कोई बात नहीं, मान लीजिए कोई ऑनलाइन चीज नहीं चलाता तो उसको कोर्स लेने में दिक्कत हो सकती है, इनको पढ़ने में थोड़ा टाइम ले सकता है, तो इस वाली अप्रोच का यूज करना चाहिए ना, या शुरू वाली का करना चाहिए, दूसरी वाली का करना चाहिए, ठीक है।
तो अपने स्वयं के रूढ़िवादिता और पूर्वाग्रह पर चिंतन करना चाहिए, ठीक है। तो मैं भी चिंतन करूँगा, नहीं ये वाली बात ठीक नहीं है, ये बड़े टैलेंटेड बच्चे हैं, ठीक है। ये मैं सोचना मैं गाली के डर से कर रहा हूँ, ठीक है। चिंतन करने चाहिए एक टीचर को अपने, ठीक है। तो ये वाली ये वाली बात यहाँ पर क्या है, बिल्कुल ठीक है। अब इसमें कारण क्या दिया है कि सांस्कृतिक रूप से उत्तरदायी शिक्षण का अर्थ है कि शिक्षक चिंतनशील है, बिल्कुल ठीक बात है। शिक्षक को हमेशा रिफ्लेक्टिव यानी कि चिंतनशील होना पड़ेगा, ये नहीं कि एक चीज पर फिक्स हो गया कि यार रोज बार बार आ जाते हो, सर जी कोर्स कहाँ से ले, सर जी गलत कोर्स कर लिया, कितने बेकार है, ऐसा नहीं उसको करना है, ठीक है। उसको बच्चों को समझना है, बच्चे की प्रॉब्लम को समझना है, डायग्नोस करना है, फिर उसका उपचार करना है। तो ये बात क्या है, बिल्कुल ठीक है। और ये इसलिए टीचर को अपने पूर्वाग्रह पर यहाँ पर चिंतन करना चाहिए, दोनों सही है और उसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग समझ गए जो मैंने आपको बता दिया, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अभिकथन दिया है कि किशोरों पर, यानी कि जो आपके किशोर होते हैं, जो किशोरावस्था के अंदर एंट्री लेते हैं, उन पर फिल्मों और विज्ञापनों का एक बड़ा प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल प्रभाव पड़ता है, और उनके व्यवहार व मूल्य भी उससे प्रभावित होते हैं। एक फिल्म आई थी जैसे अभी आपकी एनिमल मूवी आई थी रणबीर कपूर वाली, उसको देखने के बाद जितने भी मतलब लड़के थे वो ऐसे भाविक हो गए कि जो भी हमारे पिताजी को कुछ कहेगा ना तो हम भी अर्जुन कपूर की जगह मार धाड़ करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो उन्होंने क्या काम कर दिया, उस फिल्म का इतना बड़ा प्रभाव उन लोगों के ऊपर पड़ा, ठीक है। जैसे एक मूवी आई थी सलमान खान की तेरे नाम, तो तेरे नाम को देखकर बहुत से लोगों ने अपनी बीच की मांग निकालनी शुरू कर दी। उस टाइम पर जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो एक पुलिस वाले थे, उनका नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा, तो उन्होंने एक अभियान चलाया कि जहाँ जहाँ पर बीच की मांग वाले जो भी लड़के मिलेंगे उनको पकड़ के मारूँगा और उनको गंजा करूँगा, ठीक है। क्योंकि फिल्म फिल्मों का विज्ञानों विज्ञापनों का इतना बड़ा प्रभाव पड़ता है किशोरों के ऊपर, क्योंकि उसको ऑब्जर्व करते हैं, उसको कॉपी करते हैं कि ये भी सलमान खान है, हम भी ऐसे बनेंगे। सलमान खान हाथ में ब्रेसलेट पहनता है, ठीक है, जो भी नग का पहनता है, उसकी कॉपी करके वो दस रुपए वाली वो ब्रेसलेट जो इधर उधर पटरियों पे मिलती है वो पहनना शुरू कर दी। तो ये वाली बात बिल्कुल ठीक है कि किशोरों पर फिल्मों और विज्ञापनों का बड़ा प्रभाव पड़ता है, उससे प्रभावित होते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। आप लोगों पर भी प्रभाव पड़ा होगा जरूर, अभी तक भी पड़ता होगा, ठीक है। अगला इसमें तर्क जो दिया है कि जो मीडिया होती है वो किशोरों के समाजीकरण की एक शक्तिशाली द्वितीयक संस्था होती है। देखिए जो बच्चा होता है वो किससे सीखता है, वो समाज से इंटरेक्ट करके सीखता है, यानी कि एक समाजीकरण की प्रक्रिया होती है। प्राथमिक प्रक्रिया, बच्चा अपने पहली चीज कहां से सीखता है, अपने परिवार से सीखता है। उसके बाद परिवार के बाद जो बाकी की चीज बच्चा सीखता है उसको कहा जाता है आपका द्वितीयक संस्था, यानी कि जो आपकी सेकेंडरी एजेंसी होती है। सेकेंडरी एजेंसी के अंदर बच्चा किससे सीखता है, बच्चा मीडिया से सीखता है। आजकल देखते होगे आप लोग, आपके घर के अंदर छोटा बच्चा होगा, पूरे टाइम मोबाइल के अंदर लगा रहता होगा, कोई गेम में कोई शॉर्ट्स देखता होगा, उन्हीं से बच्चा सीखता है। बच्चा सीखता है अपने टीचर से सीखता है जो आपकी सेकेंडरी एजेंसी है। बच्चा अपने यहाँ पर स्कूल से सीखता है, सेकेंडरी एजेंसी है।
बच्चा आपके यहाँ पर धार्मिक स्थल से सीखता है, ठीक है, जो भी उसका धार्मिक स्थल हो, मंदिर हो, मस्जिद हो, चर्च हो, गुरुद्वारा हो, वहाँ पर जाकर सीखता है। बच्चा अपनी किताबों से सीखता है, बच्चा अपनी लाइब्रेरी के माध्यम से सीखता है। ये सभी आपके समाजीकरण की सेकेंडरी एजेंसी होते हैं जिनसे यहाँ पर बच्चा सीखता है, ठीक है। तो ये बात ये भी आपकी बिल्कुल ठीक है, दोनों ठीक है। इसलिए फ़िल्म और विज्ञापनों का बच्चों पर बड़ा प्रभाव पड़ता है, उनसे प्रभावित होता है। ये व्याख्या भी यहाँ पर सही प्रकार की कर रहा है, तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। किसके साथ जाओगे आप लोग? फर्स्ट के साथ यहाँ पर आप लोग चले जाओगे, ठीक, बिल्कुल ठीक। चलो भाई अगला देखते हैं किस किस ने एनिमल मूवी देखने के बाद उसके दिल में ये वाली बात आई थी कि हम भी अपने पापा के लिए ऐसा काम कर जाएँगे। हाथ खड़ा करके यहाँ पर बताओ, ठीक है। देखो आप लोगों में से एनिमल कितने हैं, ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, अभिकथन आपके सामने आ गया है। विद्यार्थियों को अर्थ ग्रहण करने में अपनी स्वाभाविक रुचियों को पोषित करने के लिए अवसर मिलने चाहिए, बिल्कुल मिलनी चाहिए, जैसे कि तरह तरह की वस्तुओं का उपयोग करना, प्रयोग करना एवं परीक्षण करना, मानस मंथन करना और चर्चाएँ करना। देखो यार, आप लोग जो भी अर्थ ग्रहण कर रहे हो, मान लीजिए आप लोग Assertion एंड Reason का अर्थ ग्रहण यहाँ पर कर रहे हो, तो आपकी जो खुद की इंटरनल जो आपकी इंटरेस्ट होता है, रुचि होती है कि यार Assertion एंड Reason का क्वेश्चन है, चलो मैं पहले समझ लेता हूँ जो सर बता रहे हैं, फिर बाद में मैं प्रैक्टिस करूँगा। कुछ क्या सोच रहे हैं, नहीं यार सर जो समझाते जा रहे हैं साथ के साथ समझ रहा हूँ, साथ के साथ इन्हीं क्वेश्चन की बस प्रैक्टिस कर लूँगा। कुछ कह रहे हैं कुछ नहीं, मैं एक दो आपस में चैट कर लेता हूँ, बहुत सारे ऑनलाइन के अंदर बच्चे हैं, आपस में एक दूसरे से दोस्ती कर लेता हूँ। तो आप लोगों की कंसेप्ट समझने की यहाँ पर क्या हो सकती है, जो आपकी रुचि है वो यहाँ पर अलग अलग हो सकती है, ठीक है। तो ये आपस में चैट करने वाली रुचि को तो मैं बढ़वाऊँगा नहीं, लेकिन जो आपका इंटरेस्ट है सीखने का, कोई किस तरीके से सीख रहा है, कोई किस तरीके से सीख रहा है, ठीक है, इसको पोषित करने के अवसर आपको मिलनी चाहिए, बिल्कुल मिलनी चाहिए। कैसे प्रयोग करना है, कैसे परीक्षण करना है। मानस मंथन का होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग, ठीक है। क्या मतलब होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग, यानी कि आपके ब्रेन के अंदर विचारों का तूफान आना, जिसमें आपको क्रिएटिविटी आती है कि यार Assertion एंड Reason के और कौन कौन से क्वेश्चन मैं कर सकता हूँ, किस किस सब्जेक्ट में क्वेश्चन आते हैं, तो इस प्रकार की चर्चा उसको करनी चाहिए। तो ये बात क्या है, ये बात बिल्कुल यहाँ पर ट्रू यानी कि सही है। कारण इसमें यह दिया हुआ है कि अधिगम की प्रकृति यानी लर्निंग का जो नेचर होता है वो क्रियाशील और सामाजिक है, बिल्कुल ठीक बात है। लर्निंग कैसे होती है, एक्टिव होकर। अगर आप लोग एक्टिव नहीं होगे तो आप लोग यहाँ पर चीजें नहीं सीख पाओगे। सोचकर देखोगे आप लोग यहाँ पर सीख रहे हो और साथ के साथ खाना खा रहे हो, मन आपका खाने के अंदर है, तो यहाँ पर क्या सीखोगे, कुछ भी नहीं सीखोगे। और कैसी होती है ये, सोशल होती है, सामाजिक होती है, यानी आप लोग अपने समाज से इंटरेक्ट करके सीख रहे हो, जैसे अपने टीचर से इंटरेक्ट करके सीख रहे हो, तो ये भी आपका ट्रू है, दोनों ट्रू है, इसलिए ये आपकी इस प्रकार के अवसर बच्चों को देनी चाहिए। तो इसकी सही प्रकार से व्याख्या करता है, फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ठीक, समझ गए आप लोग इसको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिकथन दिया हुआ है।
कि वास्तविक जीवन की जो समस्याएँ होती है, बहुत समस्या आपके जीवन में वास्तविक जीवन की जो समस्या है। अच्छा, कुछ समस्या कमेंट बॉक्स में बता सकते हो आप दो कि आपके सामने इस टाइम पर सबसे मुख्य समस्याएँ कौन कौन सी है, आप लोग मुझे बता दीजिए, ठीक है। फिर मैं भी आपको बताऊँगा कि मेरी मुख्य समस्याएँ कौन सी है। पहले अपनी बताओ एक एक करके। तो वास्तविक जीवन की समस्याएँ और मूर्त अनुभव से सीखने से बच्चे को अधिगम और जानकारी प्राप्त करने के लिए कई रास्ते मिलते हैं। क्या मिलते हैं? कई रास्ते मिलते हैं। देखो, जब मैं आपको कई चीजें बताता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था इमोशनल डेवलपमेंट के बारे में कि आपको अपने इमोशन पर कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। तो वास्तविक जीवन से संबंधित समस्या है। जैसे एक का मैसेज आ रहा था कि सर जी मैं आपकी यहाँ पर क्लास देखने आता हूँ और मैं, मेरा जो मतलब उसका जो फ्रेंड है वो मना करता है तो इनकी क्लास मत देखा कर, ये इनकी क्लास अगर देखेगी तो मैं तेरे से बात नहीं करूंगा। तो इस प्रकार का कमेंट आ रखा था एक लड़की का। तो अब इस प्रकार से वो अपने इमोशन पर कंट्रोल नहीं कर पा रही, तो वास्तविक जीवन की उसकी समस्या है। तो मैंने कहा कि तुम अपना पढ़ाई पर ध्यान दो, एक बार नौकरी लग जाएगी वो आपको जाएगा साइड में, ठीक है। तो वास्तविक जीवन की समस्या है। और जो मूर्त अनुभव है, ऐसे अनुभव जिनको खुद देखकर जो अनुभव किए जाते हैं, ठीक है, मूर्त अनुभव यानी कंक्रीट, जो देखकर चीजों का अनुभव किए गए, उनसे सीखने से बच्चे की अधिगम और जानकारी प्राप्त करने के कई रास्ते मिलते हैं, कई चीजें पता चलती है। जैसे उसी से उन दोनों लड़कियों लड़कियों के माध्यम से मैंने उनको इमोशनल डेवलपमेंट का कंसेप्ट समझा दिया, ठीक है, जिसमें संवेगात्मक विकास कैसे होता है। तो ये वाली बात बिल्कुल यहाँ पर ठीक है। कारण इसमें यह दिया है कि विकास अपेक्षाकृत व्यवस्थित और अनुक्रमिक है, कि यहाँ पे जो आपका डेवलपमेंट होता है वो आपका ऑर्डर में भी चलता है और सीक्वेंस में भी होता है। ये बात बिल्कुल ठीक है आपका कि जो विकास होता है, आपने देखा होगा कि विकास आपका अलग-अलग अवस्थाओं से होकर गुजरता है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इस प्रकार से चलता है। सामान्य से विशिष्ट भी ओर चलता है, पहले बच्चा उठना सीखता है, बैठना सीखता है, चलना सीखता है, दौड़ना सीखता है। तो ये वाली बात भी बिल्कुल ठीक है और इसका आंसर जो आप लोग जा रहे हो बिल्कुल ठीक जा रहे हो, ये आपके दोनों ही ठीक है। ये आपके क्या है, ये आपके दोनों ठीक है, लेकिन क्या इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है? देखो यहां पर बात हो रही है आपके विकास के बारे में, जो आपका ऑर्डर में भी होता है, सीक्वेंस में भी होता है, बट यहां पर आपके डेली लाइफ से कनेक्ट करने वाली समस्या मूर्त अनुभव की बात हो रही है, तो व्याख्या सही प्रकार से नहीं करता है। क्या है? व्याख्या सही प्रकार से नहीं करता है। दोनों ए और आर सही तो है, लेकिन ए की आर सही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो आंसर यहां पर आपका सेकंड सही हो जाएगा। ऊपर आपका लर्निंग का कंसेप्ट था, नीचे आपका डेवलपमेंट का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, अगले क्वेश्चन से पहले समस्या लिखकर भेज रहे थे, एक दो देख लूं। जॉब लगना सर, ठीक है, इसमें सर ऐप का नंबर है, आंसर होता है सर। अच्छा, मूर्त से अमूर्त को और चलता है, वो तो मुझे भी पता है, मूर्त से अमूर्त की ओर। घर वाले जबरदस्ती शादी करवा रहे हैं, काजल मौर्य, ठीक है, घर वालों को समझाओ भाई, जबरदस्ती मत कराओ, ठीक है, उनको समझाओ। पूरे घर की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, जॉब को पढ़ने से पहले रखना पड़ता है। दो बार शादी की, दोनों बार डिवोर्स हो गया है, पापा बचपन में ख़त्म हो गए, ननिहाल वालों ने घर से निकाल दिया है। मनुमा बानो।
अच्छा एक बात देखो, जैसे ही मैंने समस्या के बारे में कहा, एक से एक समस्या आप लोगों की तरफ से निकल कर आई, ठीक है। अब एक स्टूडेंट की देखो कितनी बड़ी समस्या आई है, ठीक। तो एक वो वाला गाना है ना कि दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कैसा था वो, दुनिया में कितना गम है, औरों का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया। तो देखो हर कोई कितना परेशान चल रहा है अपनी ज़िंदगी से, इसलिए जो भी चीज़ है उसमें अपना संतुष्ट रहो, उसमें आगे बढ़ने की कोशिश करो, ज़्यादा मतलब लालसा के अंदर मत पड़ना, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। अभिकथन दिया हुआ है कि विद्यार्थियों के द्वारा की गई जो गलतियां, वो जो त्रुटियां होती है, वो शिक्षकों व विद्यार्थियों की असफलता को दर्शाती है। क्या मतलब है इसका? अगर आप लोग कोई गलती करो, त्रुटि करो, तो तुम्हारी गलती है ना, मेरी असफलता कहाँ से हो गई, ठीक है। ध्यान से समझना। अगर छोटा बच्चा जैसा जो होता है कोई भी गलती करता है, या आप लोग जो बड़े बच्चे हो कोई भी गलती करते हो, तो इसको आपको किसी भी फेलियर के रूप में नहीं लेना, ना ही कभी भी इसको फेलियर के रूप में लेना है, ना ही कभी इसके ऊपर आपको सजा देनी है। जो बच्चे की जो गलतियां और त्रुटियां होती है ना, ये आपके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का यानी कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का बड़ा महत्वपूर्ण हिस्सा होती है। क्या होती है? टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का बड़ा महत्वपूर्ण आपका हिस्सा होती है, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट अंग होती है। देखो यार एक बात बताओ, जब तक गलती नहीं करोगे तब तक सीखोगे कैसे? तो जो भी आदमी दुनिया के अंदर एक्स वाई जेड कोई भी चीज सीख रहा है, लर्निंग कर रहा है, तो समझ लो गलती तो उससे होगी। दुनिया के अंदर कोई ऐसा आदमी नहीं है जो गलती ना करता हो। लेकिन गलती का निदान करना, डायग्नोज करना, जैसे गलती का डायग्नोज कर लिया टीचर ने कि बच्चे ने कहां पर गलती करी, किस सवाल में गलती करी है, फिर उसका समाधान कर दिया। लेकिन गलती पर मानना नहीं है। जैसा हम लोग पिटते थे, जैसे हमने गलती करी, हाथ ऊपर खड़े करके आप में से कोई मुर्गा बन जाता होगा, ठीक है, उस प्रकार की सजा मिलती होगी। जो भी तरीके रहे हो, लेकिन गलतियों को असफलता के रूप को दर्शाती है, ये बात बिल्कुल गलत है। ये आपकी सफलता के रूप में एक आपका एक स्टेप होती है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तरीके इसमें दिया है कि बच्चों में खुद से सोचने की क्षमता नहीं होती है। क्या कह रहा है ये? बच्चों में खुद, जैसा आप लोगों, आप में खुद में सोचने की क्षमता नहीं है, आप बेवकूफ हैं इसके मुताबिक, आप गधे हो, आप एक नंबर के डफर हो, ठीक है, क्योंकि आप में सोचने की क्षमता नहीं होती है। ये क्वेश्चन बोल रहा है, तो ये बात ये बिल्कुल सही कह रहा है, गलत कह रहा है, कमेंट बॉक्स में बताओ। आगे पढ़ू या यही तक रहने दूं? तथा उनके सीखने को सुनिश्चित करने के लिए उन्हें लगातार निर्देश देने पड़ते हैं। मैं बार बार आप लोगों को निर्देश देता हूं, ठीक है, तभी आप लोग सीख पा रहे हो, वरना आप में सीखने की क्षमता नहीं है, ठीक है, मंद बुद्धि हो आप लोग, एकदम जड़ बुद्धि हो आप लोग। ये इस क्वेश्चन का मीनिंग है जो ये कहना चाह रहा है, ठीक है। तो मैं तो ऐसा नहीं कहूंगा कि आप लोग सभी सीखने की क्षमता आप लोगों के अंदर, और जो आपका एनसीएफ या शिक्षा नीति कहती है कि प्रत्येक बच्चे में सीखने की क्षमता है, मैं उस स्टेटमेंट के साथ यहाँ पर जाऊंगा, तो ये तो आपका गलत हो गया, दोनों आपके गलत हो गए, ए और आर दोनों गलत है। फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। कौन सा? फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। समझ गए ना आप लोग कैसे कैसे क्वेश्चन दे रहा है जो आपके बारे में इस प्रकार की बात कर रहे हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा अगला क्वेश्चन आपको जो दिया हुआ है, अभिकथन आपको दिया हुआ है। क्या कहता है अभिकथन, उसके ऊपर एक बार नजर डालो। सभी विद्यार्थियों के समावेशन को सुनिश्चित करने के लिए क्लास में ज्ञान के प्रतिनिधित्व के विविध प्रकारों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है भाई यहाँ पर आपका। जैसा आप, अगर मुझे अपनी क्लासरूम में आप सभी बच्चों का समावेशन करना है, ठीक है, कोई आपके किसी राज्य से, कोई किसी भाषा से, किसी का आईक्यू लेवल कुछ है, किसी का इंटरेस्ट कुछ है, कोई आप में से सामान्य बच्चा, कोई आपसे दिव्यांग बच्चा है, तो हर बच्चे की जरूरत के अकॉर्डिंग मुझे अपने टीचिंग मेथड्स को अपनाना पड़ेगा, अपनी अप्रोच को यहाँ पर यूज करना पड़ेगा और बच्चों के अकॉर्डिंग टीएलएम देने पड़ेंगे, यानी टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, बोर्ड के माध्यम से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो टीचिंग लर्निंग मटेरियल हो जाएगा इस प्रकार से। तो इस प्रकार के क्लास में ज्ञान को रिप्रेजेंट के अलग-अलग प्रकारों का इस्तेमाल यहाँ पर करना चाहिए, तभी वो क्लासरूम में बच्चों का समावेशन कर पाएगा। मान लीजिए कोई दिव्यांग बच्चा है, कोई देख नहीं पाता, तो क्या काम करोगे, उसके लिए सर्वे साधन का उपयोग करोगे, यानी कि सुनने वाले साधनों का यूज करोगे। कोई अगर सुन ही नहीं पाता तो देखने वाले का यूज करोगे आप लोग यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार के अलग-अलग रिप्रेजेंट करने वाले चीजों का आपको प्रकारों का इस्तेमाल करना चाहिए। ये बात यहाँ पर ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ यार, पानी पी लो। इसमें तर्क दिया है, तर्क क्या दिया है कि समावेशन की अवधारणा, इंक्लूजन का जो आपका कंसेप्ट होता है, जहां पर सभी बच्चों को समान शिक्षा दी जाती है, कोई भेदभाव नहीं होता, ठीक है, सभी को समान संसाधन दिए जाते हैं, उसमें अधिगम अक्षमता वाले बच्चे, यानी कि जो आपके लर्निंग डिसेबिलिटीज से ग्रसित जो आपके बच्चे होते हैं, लर्निंग डिसेबिलिटीज, ठीक है, ये जो आपके लर्निंग डिसेबिलिटीज है, आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 में मैं आपको बताऊंगा, उसमें एक प्रकार की डिसेबिलिटी है, मतलब 21 प्रकार की डिसेबिलिटी होती है, एक डिसेबिलिटी होती है उसमें स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी, जिसके अंदर आपकी सीखने से संबंधित अक्षमता आ जाती है, जो आप लोग पढ़ते हो डिसलेक्सिया हो गया, डिस्कैलकुलिया हो गया, डिस्फेजिया हो गया, ये वगैरह सभी आपकी जो अधिगम की अक्षमता होती है वाले बच्चे तो शामिल है, परंतु इसमें भावनात्मक कठिनाई से, भावात्मक कठिनाई से जूझ रहे बच्चे शामिल नहीं है, गलत। अगर समावेशन का कंसेप्ट पढ़ना है तो इसमें जिस भी प्रकार का जैसा भी बच्चा होगा वो सभी को आपको समावेशित करना पड़ेगा। किसी भी बच्चों को आपको ये नहीं कह सकते इसके अंदर शामिल नहीं होंगे तो ये आपका गलत है, और व्याख्या की तो अब जरूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि ये आपका ट्रू है, ये आपका गलत है, ए सही है लेकिन आर गलत है, तो थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन, ये दिया हुआ है, अभिकथन दिया हुआ है, एक समावेशी कक्षा में, एक इंक्लूसिव क्लासरूम में सीखने के लक्ष्यों, शैक्षणिक रणनीतियों साथ साथ आकलन में अनुकूलन किया जाना चाहिए, बिल्कुल किया जाना चाहिए। जो क्वेश्चन इससे पहले हमें हमने पढ़ा वही क्वेश्चन आ गया, ठीक है। हालांकि इस प्रकार के क्वेश्चन मैं अपनी क्लास में कभी रिपीट नहीं करता, क्योंकि मैंने आपको एक बात बताई हुई है, अगर आप लोग डेली मेरी एक क्लास ले लेते हो जो लगभग डेढ़ घंटे के करीब की होती है, ये आपके लिए काफी रहेगी। उसके अलावा फिर सीडीपी पढ़ने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। बट डेली मेरी वाली जो एक डेढ़ या दो घंटे की जितनी भी क्लास होती है, जो मैं टॉपिक कराता हूँ, कंटेंट कराता हूँ, जो भी कराता हूँ आपको, उसको ले लो, सीडीपी पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बाई मिस्टेक है, दोबारा आ गया समावेशन से जुड़ा हुआ, वरना हर प्रकार के अलग अलग क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ। तो बिल्कुल ठीक है, अनुकूलन किया जाना चाहिए। कारण इसमें दिया है कि समावेशन का दर्शन शैक्षणिक दृष्टिकोण और मूल्यांकन के माध्यम से सभी व्यक्तिगत जो मतभेद है, जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, उसको समाप्त करने की वकालत करता है, गलत समाप्त करने की वकालत नहीं करता, उसको सम्मान देने की वकालत करता है। जो आपका समावेशन की जो फिलोसफी है, जो आपका समावेशन का दर्शन है, वो कहता है कि सभी बच्चों के बीच में, जैसा आप लोग हो, आपके बीच में अलग अलग प्रकार के इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती है, तो इसको आप लोगों को एक संसाधन के रूप में मानना है, इसको सम्मान देना है, ना कि इसको समाप्त करना है। तो ये आपका गलत है, ए ठीक है लेकिन आर गलत है, थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो। चलिए बढ़ जाते हैं अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। कथन आपको दिया हुआ है कि बच्चों के विकास के मार्ग व प्रगति का सटीकता से पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता है। देखिए क्वेश्चन को देखना, अगर हम बच्चे के विकास की बात करें, चाहे कैसा भी विकास हो, शारीरिक विकास हो, मानसिक विकास हो, संज्ञानात्मक विकास हो, चाहे उसका सामाजिक विकास हो, किसी भी प्रकार का विकास हो, तो उसका पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, ठीक है, उसका पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। लेकिन अगर बात आ जाएगी सटीकता से, सटीकता से नहीं लगा सकते। जैसे फॉर एग्जांपल मैं मुझे बच्चों के शारीरिक विकास का देखना है कि शारीरिक विकास का प्रिडिक्शन हो सकता है, कि पूर्वानुमान लगा सकते हैं क्या कि इसका शरीर की, का कितना विकास होगा, कितनी बॉडी बनेगी। जैसे अगर कोई स्टूडेंट डेली जिम जा रहा है, वर्कआउट कर रहा है, खाना पीना अच्छा ले रहा है, नींद पूरी ले रहा है, तो हम ये बता सकते हैं कि अगर ये सारी चीज कर रहा है तो इसका शारीरिक विकास बहुत अच्छा होगा, इसकी बॉडी सोडी बन जाएंगे, डोले सोले बन जाएंगे। लेकिन सटीकता से ये नहीं बता सकते कि इसके डोले का साइज कितना बढ़ेगा, ठीक है, या इसकी बॉडी कितनी बड़ी बन जाएंगे, सटीकता से नहीं कर सकते, बट पूर्वानुमान हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, सटीकता से पूर्वाना पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता, ठीक है, बिल्कुल कि सटीकता से नहीं लगाया जा सकता, बट पूर्वानुमान लगाया जा सकता है डेवलपमेंट का, ठीक है। तर्क इसमें दिया है कि आनुवंशिकता व वातावरण यानी कि हेरिडिटी वो एनवायरमेंट। हेरिडिटी क्या होती है, जो जीन्स हमारी फैमिली के थ्रू, हमारे पेरेंट्स के थ्रू हमको मिलते हैं, फैमिली नहीं पेरेंट्स के थ्रू हमको मिलते हैं, जो एक पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होते रहते हैं, ठीक है। जैसे हमारी आंखों का रंग हो गया, हमारे बाल हो गए, या हमारी हाइट हो गई, ये हमारी हेरिडिटी से संबंधित होते हैं, ठीक है। और वातावरण, जो हेरिडिटी हेरिडिटी के अलावा सारी चीज आपको वातावरण के अंदर देखने को मिलेगी, जो चारों तरफ का परिवेश है, खाना पीना, पालन पोषण, स्कूल, सरकार, फलाना डिकड़ा, ये सब वातावरण के अंदर है। तो इन दोनों कारकों के अनूठा संयोजन बच्चे में अलग अलग बदलाव का मार्ग तय करता है। बिल्कुल ठीक बात है, जो डेवलपमेंट होता है ना, वो हेरिडिटी और एनवायरमेंट, इन दोनों के परस्पर प्रक्रियाओं का परिणाम होता है। आप लोगों में से किसी का हेरिडिटी का प्रभाव ज्यादा होगा, किसी का एनवायरमेंट का ज्यादा प्रभाव होगा। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, सही है और इसकी सही व्याख्या करता है। तो आप लोग इसमें फर्स्ट के साथ यहाँ पर चले जाओगे। पहला आप लोगों ने यहाँ पर बिल्कुल ठीक लगाया, ठीक है।
चलिए बढ़ते अब आपके सामने अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर नजर डाल लेते हैं। क्लास कब से चल रहा है? क्लास को भाई आपका एक घंटा होने वाला हो गई है, तब से क्लास चल रहा है। आठ बजे आ जाया करो डेली क्लास करने। अगला क्वेश्चन है, अभिकथन आपको दिया हुआ है, एक शिक्षक को विद्यार्थियों को अपनी चिंतन प्रक्रियाओं के बारे में और अपने सीखने के तरीकों के बारे में सोचने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। यानी कि जैसा भी एक ने कहा कि अभी कब से क्लास चल रहा है, तो मैं कहूँगा अंदाजा लगाओ कब से क्लास चल रहा है, ठीक है। एक स्टूडेंट ने भी क्वेश्चन पूछा, बीच में जुड़ गया होगा लाइव क्लास में, तो मैंने कहा अंदाजा लगाओ कब से क्लास चल रहा होगा, ठीक है। तो उसने क्या काम कर दिया, उसने चिंतन करना शुरू कर दिया, ठीक है। उसने क्या काम कर दिया, चिंतन करना शुरू कर दिया, सोचना शुरू कर दिया कि अभी कब से चल रहा है। तो उसने यूट्यूब को, क्लास को पीछे से देखा कि अरे इसमें तो एक घंटे की प्लस से ज्यादा की क्लास होगी। तो उसने चिंतन करते करते उसको यह पता चला, अरे सर ने तो बहुत सारे Assertion एंड Reason के बहुत सारे क्वेश्चन करा दिए, इसमें तो कई सारे कंसेप्ट डेवलपमेंट हो गया, सोशलाइजेशन हो गया, जीन पियाजे वो भी हो गया। तो उसने सिर्फ क्लास के बारे में पूछना आया था और उसके बारे में पूछते पूछते वो Assertion एंड Reason के सभी व्यापक पहलू के बारे में सोचना शुरू कर दिया कि यार सर ने तो एक घंटे के अंदर ये चीज करा दी है, तो इसमें भी आती है, इसमें भी आती है। तो जब अब आदमी अपनी सोच के बारे में सोचना शुरू कर देता है, उसको बोला जाता है मेटाकॉग्निशन स्कूल, जिसको अधिसंज्ञानात्मक या परासंज्ञान के नाम से भी जाना जाता है। तो इस प्रकार की चीजों के लिए उसको प्रोत्साहित करना चाहिए। अगर मैं यहाँ पर स्टूडेंट को ये कहता कि बेवकूफ है, बीच क्लास में आके पूछ रहा है कब से क्लास चल रही है, देख ले, तो ये तो डिस्करेज हो जाता, वो कहता मैं नहीं आऊंगा आज के बाद तुम्हारी क्लास में। तो मैंने उसको एनकरेज करा कि बेटा देख, अपने आप देख कब से क्लास चल रही है, तो इस चीज के लिए इसको प्रोत्साहित करना चाहिए। तो ये बात बिल्कुल ठीक है। अब इसमें कारण दिया है कि जो अधिसंज्ञान है, यानी कि जो बात यहां पर मैंने आपको बताई मेटाकॉग्निशन, जिसमें आदमी अपनी सोच के बारे में, अपने चिंतन के बारे में चिंतन करना शुरू कर देता है, वो उच्च क्रम के संज्ञानात्मक कौशल के विकास में मदद करता है। बिल्कुल ठीक बात है। तभी बच्चे ने यहां पर अपना क्लास कब से चल रही है उस चीज के बारे में अपनी जिज्ञासा को अपना प्रकट करने के लिए, पूरी करने के लिए वो ये समझ गया कि Assertion एंड Reason के अंदर ये चीज आती है, तो ये वाली बात भी बिल्कुल ठीक है। इसलिए यहाँ पर इन चीजों को प्रोत्साहित करना चाहिए। दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी आपका कर रहा है। फर्स्ट आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ठीक है सर, सीटेट पास करवा दो, don't worry, CTET आपका पास हो जाएगा, बस जो जो चीज़ें बता रहा हूँ उसको फॉलो करते जाओ, ठीक है, सही से आपका हो जाएगा, इतना बड़ा एग्जाम नहीं है। अगला क्वेश्चन देखो, अभिकथन, छात्रों के अच्छा प्रदर्शन करने और स्कूल में बने रहने की अधिक संभावना है यदि उनको अपने स्कूल से भावनात्मक लगाव है और वे मानते हैं कि उनका होना मायने रखता है। अब देखिए, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। अगर मान लीजिए आप लोग शहरों, शहर के मतलब स्कूल के अंदर पढ़ते हो, अगर आप लोग स्कूल में नहीं जा रहे तो वहां पर आपका टीचर तभी क्या काम करेगा, आपके पेरेंट्स को कॉल करेगा कि भैया आपका बेटा जो है, आपके बच्चे स्कूल में नहीं आ रहे, क्या रीजन है? तो आप लोग बताओगे, या आपको पेरेंट्स टीचर मीटिंग में बुलाएगा, पीटीएम में बुलाएगा, क्या रीजन है आपका बच्चा स्कूल में नहीं आ रहा? तो आप लोग बताओगे कि उसका मन नहीं लग रहा है, बच्चे छेड़ते हैं, टीचर भी उसको बाकी के आपके स्कूल के सपोर्ट नहीं करते हैं।
अगर मान लीजिए आप गाँव के किसी स्कूल में पढ़ते हो तो गाँव के स्कूल का अध्यापक क्या काम करेगा? कौन से का नहीं आया, फलाने का लड़का नहीं आया, दो चार स्कूल से लड़के भेजेगा कि जाओ उठाकर लेगा उसको यहाँ पर, ठीक है? उसको उठाकर लाएँगे और रोता रोता हुआ आएगा। आप में से ये किसी के साथ ये वाली घटना किस प्रकार से उठाकर ले गया वो आपको, या आप किसी को उठाकर लाए हो स्कूल में? तो इस प्रकार से अगर कोई बच्चा स्कूल में नहीं आ रहा है तो समझ लेना वो इमोशनली रूप से जुड़ा नहीं है, ना वो स्कूल से जुड़ा, ना वो टीचर से जुड़ा, ना ही स्कूल के बच्चों से जुड़ा है। ऐसी चीज में हम उनके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। ऐसी चीज के लिए मैंने कहा ना काफी सारी गवर्नमेंट ट्रेनिंग्स होती है। अगर इस प्रकार की समस्या आती है उसके लिए बहुत सारे प्रावधान है। किसी दिन आपकी काउंसलिंग लूँगा तब आपको बताऊँगा ये कितने कितने प्रावधान आपको देखने को मिलते हैं, ताकि आप बच्चे का इंटरेस्ट जगा सको स्कूल के अंदर, ठीक है। आपको इमोशनली रूप से उससे जुड़ना भी पड़ेगा तभी वो स्कूल आएगा। तो भावनात्मक लगाव है और वे मानते हैं कि उनका होना मायने रखता है, ठीक है। तो ये आपका बिल्कुल ठीक है कि उनको अपने स्कूल से भावनात्मक लगाव है तभी स्कूल में आएगा, जुड़ेगा और मायने रखेगा, ठीक है। और तभी वो अच्छा प्रदर्शन करेगा, स्कूल में बना रहेगा। वरना आप सभी को पता है स्कूल के अंदर ड्रॉप आउट की समस्या कितनी हो रही है, ठीक है। ये कितने लोगों ने हाथ खड़ा कराया यहाँ पर? अच्छा, हाथ खड़ा करा आपको जबरदस्ती स्कूल में लाया था या आप लोग लेकर आए थे, ये तो बताओ। अब कारण देखते हैं। भावनाएँ जो होती है, जो इमोशंस होता है, वो सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। अब आप लोग जो यहाँ पर सीख रहे हो, आपके इमोशन जुड़े पड़े हैं, क्यों? आपके पेरेंट्स ने कहा हुआ है कि भाई कब तक अपना घर के अंदर पड़ा रहेगा, पड़ी रहेगी, अब तो कुछ काम धंधा कर ले। या आप लोगों को खुद फील होता होगा कि यार अब तो हम बड़े हो गए हैं, ठीक है, अब तो जॉब लेनी है, तो आपके इमोशन यहाँ पर जुड़े हुए हैं, ठीक है। आप भावनात्मक रूप से यहाँ पर जुड़ रहे हो तभी आप लोग यहाँ पर सीख पा रहे हो। अगर आप इमोशन नहीं जुड़े होते, आपका फायदा इंटरेस्ट नहीं जुड़ा होता, और कोई आपको घर में जबरदस्ती भी आ जाए, आजा भाई मेरी क्लास ले ले, कोई मजाल आप लोगों को क्लास दिलवा सके, ठीक है। तो इमोशन सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ये भी ठीक है। इसलिए जो इमोशन सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, इसलिए छात्रों का अच्छा प्रदर्शन करने, स्कूल में बने रहने की अधिक संभावना है अगर वो भावनात्मक रूप से, इमोशनली रूप से स्कूल से जुड़े रहते हैं। तो दोनों सही कर, सही आपके और एक ही आर सही व्याख्या करता है। फर्स्ट आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक आप लोगों ने बताया। चलिए भाई बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, अभिकथन दिया हुआ है। रूमी 18 महीने में दो शब्दों का उच्चारण कर सकती है, जबकि पूजा ने 24 महीने में ऐसा किया था, ठीक है। इसलिए पूजा का विकास पक्के तौर पर निलंबित है। देखो एक बात देखो, अब यहाँ पर भाषा विकास की बात हो रही है। अब यहाँ पर रूमी तो है 18 महीने की, यानी कि डेढ़ साल की है। कितने साल की है रूमी? है यहाँ पर डेढ़ साल की है, ठीक है। और यहाँ पर दूसरी है पूजा, पूजा यहाँ पर 24 महीने, यानी कि ये है आपकी दो साल की। अब यार दो साल में इनको, मैं तो दोनों साल में मान लेता हूँ, दो साल में भी मान लो इनको सिर्फ कितने शब्द आए यहाँ पर, कहा गया इनको सिर्फ दो शब्दों का उच्चारण ये कर पा रहे हैं, जबकि दो साल में बच्चों को यहाँ पर टेलीग्राफिक स्पीच आ जाती है। दो साल में बच्चों को यहाँ पर आपका क्या आ जाती है, दो साल में बच्चों को यहाँ पर टेलीग्राफिक स्पीच आ जाती है, यानी कि बच्चा दो से तीन शब्दों को मिलाकर एक सेंटेंस बोलना शुरू कर देता है। तो वैसे तो दोनों ही विकास के प्रतिमान से पीछे चल रही है, लेकिन यहाँ भी दोनों के बीच में डिफरेंस है, इसलिए पूजा का विकास पक्के तौर पर निलंबित है, ये बात गलत है। देखो, सीखने की हर किसी के अंदर अलग अलग क्षमता होती है और उसी प्रकार बच्चे का विकास भी अलग अलग प्रकार से होता है, इसलिए तो आपकी व्यक्तिगत विभिन्नता आपके विकास के अंदर पाई जाती है। कोई जल्दी सीख लेता है, कोई इस चैप्टर को मान लीजिए जो आज मैं पढ़ा रहा हूँ उसको जल्दी सीख लेगा, किसी को इसमें टाइम लगेगा। तो इसमें ये टेंशन मत लेना यार, हमें तो सीखने में टाइम लग रहा है, ठीक है। तो आपका विकास इसी प्रकार से हो रहा है कि आपको चीजों को सीखने में थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगता है, ठीक है। तो इनको निलंबित हम नहीं कर सकते, तो ये आपका गलत हो गया। इन चीजों को तो आपको बढ़ावा देना है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस को आपको बढ़ावा देना है, ठीक है। तो ये गलत है। अब गलत के अंदर हमें सिर्फ ये देखना है कि कारण ठीक है या गलत है, अदरवाइज व्याख्या की तो इसमें जरूरत नहीं पड़ रही है। विकासात्मक प्रतिमान, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है आपके डेवलपमेंटल माइलस्टोन की बात हो रही है। डेवलपमेंट माइलस्टोन का मतलब होता है जो बच्चा प्रत्येक अवस्थाओं से गुजरता है तो हर अवस्था में उसके सामने कुछ ना कुछ चैलेंजेस आते हैं, चुनौती आती है, ठीक है। मान लीजिए शैशवावस्था के अंदर जाएगा, किशोरावस्था के अंदर जाएगा, तो प्रत्येक अवस्था में जब बच्चा गुजरता जाता है कुछ ना कुछ चैलेंजेस उसके सामने आते हैं, उनके विशेषता उसके सामने आती है, तो आपके डेवलपमेंट माइलस्टोन होते हैं। तो डेवलपमेंट माइलस्टोन यानी कि विकासात्मक प्रतिमान बच्चे के लिए निर्धारित लक्ष्यों की उपलब्धि के लिए सटीक आयु की सही भविष्यवाणी करते हैं, गलत। सटीक आयु की सही भविष्यवाणी नहीं करते। अब पता नहीं यार प्रत्येक बच्चा जिस जिस अवस्था से होकर गुजरता है, शैशवावस्था हो गया, बाल्यावस्था हो गया, किशोरावस्था हो गया, किस अवस्था में कौन से चैलेंज आ रहे हैं, कि कौन सी विशेषता उसके सामने आ रही है, क्या परेशानी आ रही है, तो सटीकता से इसका अनुमान नहीं लगा सकते, ना ही सटीकता से उसकी एज की भविष्यवाणी कर सकते हैं। दोनों गलत है, ए और आर दोनों गलत है। फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हम आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट दिया हुआ है आपके सामने, अभिकथन दिया हुआ है। एक अध्यापिका को अपने विद्यार्थियों को किसी कार्य पर काम करते समय अपने विचारों और चिंतन प्रक्रिया के मौखिकीकरण हेतु उसको प्रोत्साहित करना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है। जैसा आप लोग यहाँ पर जो सीख रहे हो, Assertion एंड Reason के बारे में सीख रहे हो, तो मैं आप लोगों से कहूँगा कि इसके बारे में आप लोग मौखिकीकरण करो। और सबसे बड़ी दिक्कत ऑनलाइन क्लास में आप लोग इसको नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि आप लोग सिर्फ यहाँ पर कमेंट को टाइप कर सकते हो। लेकिन मान लीजिए फिजिकल क्लास होती या आप लोग स्कूल के अंदर कोई टीचर बच्चे को पढ़ा रहा होता, तो बच्चों को पढ़ा दिया, बच्चों को पढ़ाने के बाद उसने कहा कि बेटा कोई डाउट रह गया, क्वेश्चन पुटअप कर ले हमसे, ठीक है, तो बच्चा वहां पर क्वेश्चन पुटअप करेगा या उस चीज को जो भी टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है उस चीज को अपने मन ही मन उसका मनन करेगा, रिफ्लेक्शन करेगा, समझेगा उस चीज को यहाँ पर। तो ये काम उसको यहाँ पर कराना चाहिए, उसके लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है यहाँ पर, ठीक है। आप लोग नहीं कर सकते, आप लोग सिर्फ अपनी लिखित भाषा का यूज कर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब कारण इसमें क्या दिया है, कारण ये दिया है कि जो निजी वॉक होती है, निजी वाक सॉरी, प्राइवेट स्पीच होती है। अब देखिए लेव वाइगोत्स्की ने जो अपनी सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था उसमें तीन प्रकार की आपकी स्पीच बताई थी, सोशल स्पीच, प्राइवेट स्पीच और आपकी इनर स्पीच। तो जो आपकी प्राइवेट स्पीच होती है, प्राइवेट स्पीच में आदमी अपने काम को रेगुलेट करने के लिए बोलता भी रहता है और अपने काम को करता भी रहता है, अपने काम को रेगुलेट भी करता रहता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैं एक अगर आपको एग्जांपल दूं, जैसे मान लीजिए मैं आपको पढ़ा भी रहा हूं और लिख भी रहा हूं, ठीक है। जैसे मैं आपको पढ़ा भी रहा हूं कि वीडियो थोड़ी आज डिटेल में मैंने इनको बढ़िया पढ़ा दी है, फिर भी अगर ये वीडियो इनको समझ में नहीं आई तो ये बेकार है, इनको फिर कुछ भी समझ में नहीं आएगा, फिर तो इनको घर के अंदर बैठ जाना चाहिए, घर का चूल्हा चौखट इनको करना चाहिए, खेती करनी चाहिए, इतना आसान तरीके से समझाने के बावजूद भी। ये एक मैंने एग्जाम्पल दिया, ठीक है, इसे अपने ऊपर मत लेना, इसे एग्जाम्पल के तौर पर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैं अपना काम भी करता जा रहा हूं, मैंने आप लोगों की तारीफ भी लिखी और साथ के साथ मैं बोलता भी जा रहा हूं। तो आप लोगों ने देखा होगा जब इस प्रकार से कोई आप लोग लिखता है या किसी चीज को याद करता है तो बोलता भी जाता है और लिखता भी जाता है, ठीक है। तो ये होती है आपकी प्राइवेट स्पीच होती है कि बोलते टाइम अपने आप से खुद से ही जो आदमी बात करता जाता है, अपने काम को रेगुलेट करता जाता है, वो प्राइवेट स्पीच होती है, जो शिक्षार्थियों में उच्चतर श्रेणी के संज्ञानात्मक कौशलों के विकास में बाधक नहीं होती है भाई, सहायक होती है। अब आप लोग कहोगे सर आपस में जो आदमी खुद ही अपने आप से बात कर रहा है उसको तो हम लोग पागल कह देते हैं कि खुद ही बड़बड़ाता जा रहा है, वो बड़बड़ाता नहीं जा रहा, पागल नहीं हो रहा। मान लीजिए आप लोगों के पास मोबाइल फोन आ गया और मोबाइल फोन के अंदर आप लोग टाइप करो how to crack CTET exam by Sachin sir, तो बोलते भी जा रहे हो लिखते भी जा रहे हो, तो भैया आप लोग पागल थोड़ी हो, बड़बड़ा थोड़ी रहे हो आप लोग। अपनी प्राइवेट स्पीच का यूज करो, ये बाधक नहीं होती है, हेल्प करती है आपके काम को रेगुलेट करने के लिए, तो ये आपका गलत है। तो ए ठीक है और आल गलत है, तो थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा आपका? थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, सी के साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है, बिल्कुल ठीक आप लोगों ने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने दिया हुआ है, इसके ऊपर नजर डालते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, ठीक है सर, आप तारीफ बहुत अच्छा करते हैं, ठीक है। अभी अभी तो क्लासेस चल रही है, अभी देखना एग्जाम तक आप लोगों की कितनी भयंकर तारीफें आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नजर डालो इसके ऊपर। अभिकथन आपको दिया हुआ है, एक बच्चा किसी कार्य को करने में जितना कम सक्षम होता है तो टीचर को उतने ही अधिक संकेत व इशारे उसको देनी चाहिए, यानी उतनी स्कैफोल्डिंग उसको देनी चाहिए। मान लीजिए आपको कि इस क्वेश्चन को करने में, इस चैप्टर को करने में प्रॉब्लम आ रही है, आपको बिल्कुल भी नहीं पता, कोई आके कह रहा है बच्चा कि सर कथन और कारण कौन सी बला है, ये क्या आता है, ये पेपर के अंदर क्या आता है, तो मैं क्या काम करूं, उसमें दो कोनी मारूं दबा के कहूं कि कोई बात नहीं मैं समझाऊंगा, मैं खड़ा हूं तेरे लिए। तो मुझे यही तो कहना चाहिए ना कि बेटा देख ऐसे क्वेश्चन तेरे एग्जाम के अंदर आए, ऐसे ऐसे इनको यहाँ पर सोल्व करते हैं, ठीक है। तो अगर इस प्रकार का कोई बच्चा क्लासरूम में आ रहा है या ऐसा कमेंट कर रहा है तो मैं यही तो कहूंगा, या जाके दो कोनी मारूंगा उसके अंदर, नहीं मारूंगा ना, ठीक है। तो जितना भी आपका बच्चा क्लास में आ रहा है और जितना भी वो कम सक्षम होता है तो टीचर को उतने ज्यादा संकेत और इशारे देने चाहिए, उतने ज्यादा संसाधन उसको देने चाहिए। यही काम करना चाहिए या दूसरे वाला यही करना चाहिए ना।
और जैसे जैसे बच्चा अधिक से अधिक कर सकता है, शिक्षक को कम से कम मदद करनी चाहिए, कम से कम स्कैफोल्डिंग देनी चाहिए। अब मान लीजिए आप में से बच्चों को ज्यादातर Assertion and Reason के क्वेश्चन पता होंगे कि सीटेट में आते हैं, बड़े प्रैक्टिकल क्वेश्चन होते हैं, समझाने पड़ते हैं। तो मान लीजिए आप लोग किसी क्वेश्चन के अंदर फंस रहे हो, तो वहाँ पर मैंने आपको स्कैफोल्डिंग दे दी, आपको सपोर्ट दे दिया कि भाई इसको ऐसे सोल्व किया जाता है, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो जहाँ जितनी की जरूरत पड़ रही है वहाँ पर टीचर उतना सपोर्ट दे रहा है, उतनी सहायता कर रहा है, ये बात बिल्कुल आपकी ठीक होती है, उतनी देनी चाहिए, ज्यादा अननेसेसरी ज्ञान भी नहीं देना चाहिए, ठीक है। अब कारण इसमें क्या दिया है कि बुद्धि को बुद्धि लब्धि की गणना करके सटीक रूप से नहीं मापा जा सकता है। देखो यहाँ पर बात हो रही है इंटेलिजेंस की, तो इंटेलिजेंस को जो आईक्यू होते हैं, ठीक है, जो बुद्धि लब्धि की जो गणना होती है आईक्यू के आधार पर, तो आप सभी को पता है जो आईक्यू होते हैं, अभी मैं इंटेलिजेंस का चैप्टर बताऊँगा जब आपको क्लियर समझ में आ जाएगी सारी चीजें। जो आईक्यू होते हैं ना वैलिड नहीं होते, इसके बहुत सारे रीजन है कि वैलिड क्यों नहीं होते, वैध क्यों नहीं होते, ठीक है, क्यों इनको नेगेटिव इसलिए मान लिया जाता है जिसके आधार पर बच्चों की गणना की जाती है आईक्यू के आधार पर। लेकिन ये बात बिल्कुल इसने ठीक कही है कि बुद्धि को बुद्धि लब्धि की गणना करके सटीक रूप से नहीं मापा जा सकता है, बिल्कुल ठीक है, सटीकता से नहीं मापा जा सकता है, ठीक है। एक एवरेज निकाल लेंगे, भाई मान लीजिए किसी का आईक्यू लेवल 140 प्लस है, ये प्रतिभाशाली बच्चा है, 90 से 109 के बीच में है, ये आपका औसत बच्चा है, ठीक है, 25 के आसपास है तो आपके जड़ बुद्धि के बच्चे है, ठीक है। तो ये बात भी बिल्कुल ठीक है, तो दोनों ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन इसकी सही व्याख्या नहीं कर रहा है। ऊपर ध्यान से पढ़ो, वहाँ पर बच्चों को समय पढ़ने पर संसाधन देने की बात हो रही थी और यहाँ पर बुद्धि की बात हो रही है, तो क्या है, दोनों ठीक है, लेकिन इसकी सही व्याख्या नहीं करता है। तो आंसर यहाँ पर आपका सेकंड सही हो जाएगा। किसके साथ जा रहे हो? सेकंड सही के साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। सर फर्स्ट अप्रैल से बीपीएससी 4.0 की क्लास शुरू होगी। हाँ, कल आपका 4.0 का आपको बैच देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो जो जो 4.0 की तैयारी करना चाहता है तो कल बैच वाली वीडियो में मैं आपको डाल दूँगा, 3 बजे बैच वाली वीडियो बनाकर डाल दूँगा बीपीएससी 4.0 वाले बैच की वीडियो, ठीक है। तो 4.0 वाले तैयारी कर लेना उसके माध्यम से। अगला क्वेश्चन देखो कि विद्यालय को अधिगम के संवेगात्मक पहलू को अनदेखा कर देना चाहिए। देखो यार, ये वाली बात मैंने आपको पहले भी बताई थी, इमोशनल साइड को। अब बच्चा स्कूल में जा रहा है तो सिर्फ क्या उसके शारीरिक विकास पर ध्यान दोगे या उसके मानसिक विकास पर ध्यान दोगे या सामाजिक विकास पर ध्यान दोगे? मुझे जो आज की डेट के अंदर लगता है ना, मतलब है तो विकास के सभी आपके आयाम महत्वपूर्ण, शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, लेकिन आज की डेट के अंदर मुझे सबसे एक्सट्रीम लेवल पर जो लग रहा है ना, वो आपका इमोशनल डेवलपमेंट है, जो इमोशनल साइड है। आप लोग शारीरिक तौर पर कितनी मजबूत हो जाओ, ठीक है, आप लोग मानसिक तौर पर कितने इंटेलिजेंट हो जाओ, आप लोगों के पास सामाजिक दायरा कितने लोग हो जाए, लेकिन अगर आप लोग इमोशनली रूप से आप अगर मजबूत नहीं हो ना, तो आप लोग टूट जाओगे। आप लोग देखते हो कि बहुत से लोग सुसाइड कर लेते हैं, क्यों? क्योंकि वो इमोशनली तौर पर इतने डेवलप नहीं है, इतने मजबूत नहीं है। क्या आप लोग उनको बड़े-बड़े नेता को देखा होगा, बड़े-बड़े I S I P S लोगों को देखा होगा, हर चीज में वो सब चीज परफेक्ट है, लेकिन इमोशनली रूप से वो टूट जाते हैं, इसलिए इस प्रकार के आ, वो कदम यहाँ पर उठा लेते हैं, ठीक है। तो इसको बिल्कुल भी अनदेखा नहीं करनी चाहिए। इनफैक्ट अगर मैं खुद की बात करूँ तो मेरे अकॉर्डिंग तो सबसे ज्यादा आपका महत्वपूर्ण एस्पेक्ट है जो आपका इमोशनल डेवलपमेंट होता है बच्चे का, इसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा आपको ध्यान देना चाहिए, ठीक है।
तो ये तो आपका वैसे गलत हो गया। अगला आपके सामने दिया है, तर्क दिया है कि संवेग और संज्ञान एक दूसरे से संबंधित नहीं है। देखो यार, इमोशंस जो होते हैं, ठीक है, जो आप लोगों के इमोशन होते हैं और जो कोग्निशन होता है, जिसके माध्यम से आपको पता चलता है, सारी चीजें आपके दिमाग में जो इंफॉर्मेशन होती है कोग्निशन के माध्यम से, वो एक दूसरे से संबंधित नहीं है, गलत, एक दूसरे से संबंधित होते हैं, ठीक है। देखो इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। महिला इस चीज को नेगेटिव मत लेना, पहले बता रहा हूँ, कभी कोई यहाँ पर आपकी फीमेल कैंडिडेट कमेंट बॉक्स में बके कुछ भी, ठीक है। जैसा आपने देखा होगा, जब शादी होती है या जब किसी की डेथ होती है, मृत्यु होती है, डेथ होती है, तो जब शादी होती है तब अच्छा खासा चलता रहता है, ठीक है, दुल्हन भी खुश, दूल्हा भी खुश, सब बढ़िया चलता रहता है। जैसी टाइम आता है विदाई का, जैसी टाइम विदाई का आता है, तो मुझे ये समझ में नहीं आता विदाई के टाइम पर एकदम लड़कियों की आंख में कहाँ से आंसू आ जाते हैं, एकदम ही अचानक से आंसू आ जाते हैं। और साथ में जो लेडीज होती है, चलो मम्मी वम्मी का तो समझ भी सकते हैं, उनकी भी आंखों में एकदम आंसू आ जाते हैं। ये चीज मुझे नहीं समझ में आई, ठीक है। दूसरा, जब किसी की डेथ होती है तो डेथ पर क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल किसी की भी डेथ हुई है तो वहां पर जो रिलेटिव जाते हैं, रिश्तेदार मिलने जाते हैं, तो जो मेल जाएगा, जो आदमी जाएगा, व्यक्ति जाएगा, वो तो आदमियों के अंदर जाके बैठ जाएगा, हाँ जी क्या बात होगी भाई, ऐसे ऐसे बात थी, अच्छा ऐसे बात थी, काफी टाइम से बीमार थे, अच्छा अच्छा, बुजुर्ग थे, अच्छा अच्छा। जैसी महिलाएं जाती है और भी वहां पर महिलाएं बैठी रहती है, धड़ाम से जाकर उनके पास रोना शुरू कर देती है। और मुझे समझ में नहीं आता, जो महिलाएं बैठी रहती है उनके भी एकदम आंसू आना शुरू हो जाते हैं। जैसी वो आपस में रोती है फिर उसके बाद चुप हो जाती है, फिर आपस में बात करती है, और भाई घर में सब ठीक है, ये तेरे कान के कुंडल, हाँ ये तो बढ़िया लग रहे हैं। जैसे दिखता है एक और कोई गाड़ी आ गई, एक और रिश्तेदार आ गया, महिला आ गई, तुरंत से फिर धड़ाम से आपस में वो रोना शुरू कर देती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो ये महिलाओं का रोना है ये भी मेरी समझ में कभी नहीं आया। तो महिलाओं का अपने इमोशन पर इस प्रकार से नियंत्रण होना ये तो समझ से बाहर है भाई आपका। तो आदमी क्या काम करता है, सही जगह पर सही इमोशन लगा। अब ये बात बिल्कुल मत कहना कि सर जेंडर स्टीरियोटाइप आप दिखा रहे हो, ठीक है। तो ज्यादातर मैं बता रहा हूँ, ज्यादातर पुरुष सही जगह पर सही इमोशन दिखाता है कि चलो यार यहाँ पर है तो यहाँ पर रोने की जरूरत पड़ रही है, वरना अदरवाइज आपने आदमी को ज्यादा रोते हुए नहीं देखा। लेकिन इस प्रकार से महिलाओं का अचानक से ही आंसू आ जाना, अचानक से नाराज होना, अचानक से इस प्रकार से रोना, ये समझ से बाहर है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि इमोशनल साइड बड़ी महत्वपूर्ण होती है, महिलाओं की इमोशनल साइड इसके बारे में तो महिला ही बता पाएगी, ठीक है। और संवेग और संज्ञान एक दूसरे से संबंधित नहीं है, ये बात गलत है, दोनों एक दूसरे से संबंधित है। आपका जो कोग्निशन होता है वो ही आपको बताता है किस जगह पर आपको किस इमोशन को प्रदर्शित करना है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, दोनों गलत है, ए और आर दोनों गलत है। फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ये आप लोग समझ गए। चलो भाई अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, और इसका जवाब जरा एक दो महिलाएं होगी जरा बता सकती हो कि ये एकदम इमोशन कैसे निकल जाते हैं। पुरुषों के तो मेरे ख्याल से एकदम ऐसे इमोशन नहीं निकलते, महिलाओं के एकदम निकल जाते हैं, ठीक है।
अगला देखते हैं, नेक्स्ट आपके सामने आ गया। एनसीईआरटी वाली सीरीज़ होगी भाई आपकी, तीन चार दिन बाद शुरू हो जाएगी, ठीक है। मैंने बोला हुआ है ना एनसीईआरटी सीरीज़ का, वो शुरू कर दूँगा। <laughs> इतने हंस रहे हैं इसमें सब। स्वाभाविक है गुरुदेव, स्वाभाविक है। वैसे तो कहते हो कि मेल और फीमेल दोनों बराबर है, तो ये स्वाभाविक कैसे है? तो मेल के भी आँसू आने चाहिए। अब आपके एग्ज़ाम में सी टेट में क्वेश्चन आता है, लड़के होकर लड़कियों की तरह रोते हो, तो ये क्वेश्चन आ गया, यानी कि कोई ना कोई एक जेंडर स्टीरियोटाइप आ रहा है, तो ये स्वाभाविक क्यों है? भाई रोना है तो दोनों को क्वांटिटी में रोना चाहिए ना। जैसा आदमी जा रहा है वो भी मान लीजिए खाट पर कोई आदमी बैठे हैं, वही जाकर तुरंत उनके ऊपर पड़ जाए, अरे मेरा तो गया, मेरा लुट गया, वो नहीं करता ऐसा। तो ये आप मुझे एग्जैक्ट इसका आंसर बताओ, मैं पूछ रहा हूँ आप लोगों से, अपनी नॉलेज को बढ़ाना चाह रहा हूँ कि मतलब ये ऐसा होता क्यों है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। अभिकथन आपके सामने दिया हुआ है, एक अध्यापिका को क्लास में विभिन्न प्रकार की पठन सामग्री प्रदान करके एक मुद्रक प्रिंट समृद्ध वातावरण सृजित करना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, प्रिंट रिच एनवायरनमेंट यहाँ पर उसको करना चाहिए। इससे पहले हिंदी की फर्स्ट क्लास हुई थी, मैंने आपको बताया हुआ था, और सीडीपी की फर्स्ट क्लास हुई थी, पेपर एनालिसिस के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ। जो भी आपको क्लास देखनी हो, सीडीपी की देखनी हो, हिंदी की देखनी हो, अभी भी हंसने के मैसेज आ रहे हैं <laughs> तो आप लोग यूट्यूब पर सर्च कर लिया करो CDP class by Sachin sir, CTET CDP by Sachin sir या हिंदी, ठीक है। तो इस प्रकार का प्रिंट रिच एनवायरनमेंट एक टीचर को क्लासरूम में देना चाहिए। प्रिंट रिच एनवायरनमेंट जहाँ पर आपकी भाषा बिखरी हुई देखने को मिले, जैसा आपकी क्लासरूम अभी सामने चल रही है तो आपको भाषा दिख रही है, बोर्ड पर आपको क्वेश्चन लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। आप लोग यूट्यूब में क्लास देख रहे हो तो लाइव चैट आपको दिख रही है, आप लोग अपने आंसर भी भेज रहे हो, यूट्यूब के नीचे एक दो वीडियो भी आपको आ रही है तो वहाँ पर आपको भाषा देखने को मिल रही है। तो जिस प्रकार से आपके सामने भाषा बिखरी हुई देखने को मिल रही है, उसी प्रकार से जो क्लासरूम होती है, जो आपकी क्लासरूम होती है उसके अंदर प्रिंट रिच एनवायरनमेंट यहाँ पर टीचर को क्रिएट करना चाहिए अपनी क्लासरूम में। चार्ट लगा दिया, ठीक है, या जो आपकी स्कूल की दीवारें होती है उन पर कुछ प्रिंट करा दिया, सोलर सिस्टम का, काउंटिंग वगैरह का, ठीक है। तो ये आपका सर्जित करना चाहिए, ये बात बिल्कुल आपकी ट्रू है। तर्क क्या दिया है कि भाषा विकास वातावरणीय कारकों से प्रभावित नहीं होता है। देखो ये बात गलत है, क्यों नहीं होता है? अभी मैं आपको कल की बात बताऊँ, कल हम लोग नहीं सॉरी परसों की बात है, जो मैंने बताया मैं फाउंडेशन से आ रहा था उसी से जो इस प्रकार के बच्चों के लिए काम करती है। हमारे सामने एक गाड़ी जा रही थी और उस गाड़ी पे एक तो कमल का फूल बना हुआ था, ठीक है, उस गाड़ी पे एक तो कमल का फूल बना हुआ था और कमल के फूल के साथ में उसने लिखा हुआ था भाजपा समर्थक। तो कोई बात नहीं, उसकी इच्छा है वो कमल का फूल भी बना सकता है, भाजपा समर्थक भी लिख सकता है। तो उसने ये लिखा हुआ था भाजपा समर्थक, इस प्रकार से भाजपा समर्थक लिखा हुआ था, ठीक है। तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई, ठीक है, ना तो कमल के फूल से कोई भी कुछ भी लिख सकता है। कुछ लोग तो अपनी जातियों के बारे में लिख लेते हैं, जाट, गुजर, पंडित, ठाकुर, फलाना, सब सब लिख लेते हैं। भाजपा से भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन समर्थक देखो उसने किस प्रकार से लिखा हुआ था भाजपा समर्थक।
तो अगर मान लीजिए मैंने तो देख लिया, मैंने कहा भाई देखना समर्थक की स्पेलिंग गलत लिख रखी है, कह रहा हाँ भाई गलत लिख रखी है, लेकिन आप में से मान लीजिए कोई स्पेलिंग को देख लेगा या जिसको थोड़ी कम नॉलेज है, वो क्या काम करेगा, अच्छा समर्थक ऐसे लिखा जाता है तो हर जगह इसी प्रकार से समर्थक लिखेगा। तो भाषा विकास अगर किसी बच्चे का हो रहा है, मान लीजिए किसी बच्चे ने इसको देख लिया, तो जो वातावरणीय कारक है जो इस भाई साहब ने यहाँ पर लिख रखा था, क्या वो उससे प्रभावित होगा या नहीं होगा? बिल्कुल प्रभावित होगा। ट्रक के पीछे, गाड़ियों के पीछे बहुत सारी चीजें लिखी होती है, ठीक है, बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला, कभी कुछ और लिखा रहता है, तो आपने देखा होगा बहुत सारी स्पेलिंग गलत लिख देते हैं, ठीक है। तो इसका प्रभाव बिल्कुल पड़ता है, इसने कहा प्रभावित नहीं होता, ये बात गलत है, तो ये बिल्कुल ठीक है, ऐसा प्रिंट रिच एनवायरनमेंट देना चाहिए, बट प्रिंट रिच एनवायरनमेंट भी आपका ऐसा हो जो वातावरण से कनेक्ट करता हो, ठीक है। तो ए ठीक है, बी गलत है, ए सही है लेकिन आर गलत है। थर्ड आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या दिया हुआ है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन ऊपर गया कमेंट आपका महिलाओं के ऊपर। सर संडे को मॉक टेस्ट दीजिए एप्लीकेशन पे, चलो मैं बात करता हूँ आपका, ठीक है, ठीक है सर, ये क्लास सिक्स टू एट के लिए गया। अरे भाई ये दोनों पेपर के लिए, चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो पेपर सेकंड हो, आप सीडीपी आपके दोनों पेपर के अंदर आती है, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा देखा करिए कि क्या है क्या नहीं। अभी नंबर मत बताओ, अभी क्लास खत्म नहीं हुई, ठीक है, अभी बस तीस क्वेश्चन होते लग जाते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, विद्यार्थी जिन्हें एडीएचडी है, एडीएचडी मतलब attention deficit hyper activity disorder, ये एक प्रकार का डिसऑर्डर होता है, ठीक है। और जो बच्चों के अंदर ये दिक्कत होती है ना, बहुत समस्या उनको होती है, वो क्या काम करते हैं, अटेंशन डेफिसिट, यानी उनके अंदर अटेंशन की कमी होती है, एक चीज पर अपना ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते। जैसे अभी उसका छोटा सा लक्षण आपने दिखाया, जैसे तुरंत क्वेश्चन हुए कि तीस क्वेश्चन हो गए, सर जी मेरे इतने हैं, छब्बीस में तीस में से छब्बीस है, पच्चीस है, तो अपना ध्यान नहीं लगाया, क्वेश्चन आने के बाद तुरंत उसके ऊपर एकदम अपना ध्यान हटा लेते हो आप लोग, ठीक है। तो आपने देखा होगा कुछ बच्चों में अटेंशन की कमी होती है, वो क्या काम करते हैं, आप उन्हें कोई भी एक जगह बैठा दो कि बेटा ये काम कर ले, ध्यान नहीं लगा पाएंगे, ठीक है। तो अटेंशन की कमी होती है। और एचडी यानी कि हाइपर एक्टिव होते हैं, बहुत ज्यादा हाइपर एक्टिव होते हैं, एक जगह बैठ नहीं सकते, हाथ में कोई भी चीज दे दी, मान लीजिए उस, उनके हाथ में अपने मोबाइल फोन दे दिया, जल्दी जल्दी चला देंगे सारी चीजों को। वो मान लीजिए एक जगह पर आपने उनको बैठा दिया, वहां से उठकर कहीं दूसरी जगह चले जाएंगे। तो ऐसे बच्चों में अटेंशन की कमी होती है बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा हाइपर एक्टिव रहते हैं, ठीक है, बहुत जो इनकी ये डिसऑर्डर होता है। तो अगर किसी के अंदर एडीएचडी है तो ऐसे सुनियोजित उपागम जिसमें दृश्यिक यानी कि देखने वाले व श्रवणिक यानी कि सुनने वाले विकर्षण यानी कि जो डिस्ट्रक्शन होते हैं उसको कम किया जाता है, इससे लाभान्वित होते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। अगर किसी भी प्रकार के डिस्ट्रक्शन आपके खत्म हो जाएंगे, मान लीजिए आपके डिस्ट्रक्शन है, ठीक है, मान लीजिए आप लोग पढ़ रहे हो, लेकिन आपके महिला साथी या पुरुष साथी ने कहा क्या करोगे पढ़ के, ठीक है चलो बात करते हैं, रात में चैट करते हैं, नहीं सचिन सर की क्लास चल रही है, अरे भगाओ सचिन सर को, चलो बात करते हैं थोड़ी सी। तो अगर मान लीजिए इस तरीके के डिस्ट्रक्शन को आपने खत्म कर दिया कि तू बाहर में गई या बाहर में गया, पहले मैं क्लास लूंगा और ये सबसे जरूरी है, तो आपका जो गोल है वो अचीव होगा या नहीं होगा? आपकी लर्निंग बढ़ेगी या ना बढ़ेगी? बिल्कुल बढ़ेगी। अगर इसी प्रकार के जो डिस्ट्रक्शन है देखने से संबंधित, सुनने से संबंधित, तो एडीएचडी वाले बच्चों का आपका लाभान्वित होगा या नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। तो ये भी लाभान्वित होंगे और अगर मान लीजिए आपके कुछ डिस्ट्रक्शन हो इस प्रकार के, तो आप भी लाभान्वित हो जाओगे। तो ये वाली बात क्या है? ये वाली बात यहाँ पर बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। समझ गए आप लोग इस बात को। अब इसमें तर्क ये दिया है कि विद्यार्थी जिन्हें एडीएचडी है उनको ध्यान कर पाने की अवधि जो होती है कम होती है, बिल्कुल ठीक बात है। ध्यान उनका बहुत ही कम लग पाता है, वह उनका ध्यान आसानी से भंग हो जाता है, बिल्कुल ठीक बात है, जल्दी आसानी से भंग हो जाता है। जैसे इसका लक्षण मैंने भी आपको बता दिया, अभी आप लोग क्लास देख रहे हो, तुरंत ऊपर व्हाट्सएप पर मैसेज आया, हाय खाना खा लिया, तुरंत क्लास को छोड़कर हाँ खा लिया, तुम बताओ, ठीक है। तो आपका भी ध्यान भंग नहीं होना इस तरीके से। और विद्यार्थी जिन्हें एडीएचडी है उनमें ये वाले सिम्टम्स होते हैं, और जिनको आप वाली एडीएचडी होगी, ठीक है, उनमें ये वाले सिम्टम्स होंगे, ठीक है। तो ये वाली बात क्या है, ये तो आपका ट्रू हो गया था और ये भी आपका ट्रू है, इसलिए इस प्रकार के डिस्ट्रक्शन को खत्म करना चाहिए। दोनों ठीक है और सही प्रकार से इसकी व्याख्या भी कर रहा है। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है जी सर। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर क्या आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद आपकी क्लास खत्म होगी। देखो लास्ट क्वेश्चन मैंने आपकी एक हिंदी का लिया है। आपकी चाहे कोई भी लैंग्वेज हो, आपका ईवीएस हो, आपका मैथमेटिक्स हो, आपका सोशल साइंस हो, आपका साइंस हो, हर जगह आपके Assertion एंड Reason वाले क्वेश्चन आते हैं। मैंने सिर्फ आपके ज्यादातर वो क्वेश्चन लिए जो आपके सीडीपी से रिलेटेड थे, अदरवाइज आप कोई भी सब्जेक्ट ले लीजिए उसके अंदर ये क्वेश्चन आएंगे। अभी जैसे मेरी क्लासेस जो चल रही है डेली आठ बजे चलती है, चाहे आप लोग पेड में पढ़ रहे हो चाहे यूट्यूब पर पढ़ रहे हो, तो धीरे धीरे करके जब आप लोग इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते जाओगे तो ये चीज आपके बिल्कुल एग्जाम तक क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो प्रैक्टिस इसके लिए आपकी बहुत मांगी जाती है, मैं भी करा रहा हूँ यूट्यूब पर और चाहे आप लोग एप्लीकेशन में भी पढ़ रहे हो। जैसे ये क्वेश्चन आपके Assertion एंड Reason का लैंग्वेज से संबंधित है, क्या है? निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। करते हैं, अभी कथन दिया हुआ है कि शिक्षार्थी जो होते हैं वो भाषा को अर्जित करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है, लैंग्वेज को एक्वायर करते हैं, ठीक है, क्योंकि वो ऐसा करने के लिए आनुवांशिक रूप से पूर्वानुकूलित होते हैं और ऐसे में परिवेश की कोई भूमिका नहीं होती है। अब इसको एक बात बताओ भाई साहब को, भाषा अर्जित कहां से करेगा? भाषा अर्जित सबसे पहले अगर मैं बात करूं भाषा अर्जन के बारे में, जो उसकी मातृभाषा होती है, जो उसकी मातृभाषा होती है, तो मातृभाषा को बच्चा कहां से अर्जित करता है? अपने परिवार से। और परिवार किसका हिस्सा होता है? परिवार आपके परिवेश का हिस्सा होता है, एनवायरनमेंट का हिस्सा होता है। तो परिवेश की कोई भूमिका नहीं होती, ये बात तो गलत कह दी ना, परिवेश की भूमिका होती है ना, वहीं से तो कॉपी करके अपनी मातृभाषा को सीखता है, तो ये आपका गलत है यहाँ पर, ठीक है। तर्क इसमें दिया है कि जो भाषा अर्जन होता है उसमें शिक्षार्थी केंद्रित कक्षाई परिवेश का बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल ठीक बात है।
भाषार्जन में शिक्षार्थी केंद्रित कक्षाई प्रवेश, एक ऐसा क्लासरूम का प्रवेश जहाँ पर जो चार्ट होगा, बोर्ड होगा, कुछ भी चीज़ होगी, ज़्यादातर उसकी मातृभाषा में कनेक्ट करने वाली होगी तो उसका बहुत गहरा प्रभाव उसके ऊपर पड़ेगा, ये ठीक है। तो ए गलत है, आर सही है, फ़र्स्ट आंसर यहाँ पर इसका आपका सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फ़र्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके देखिए जो क्वेश्चन थे वो मैंने कंप्लीट करा दिए। अब मुझे अपना स्कोर बता दीजिए कि आपके बत्तीस में से कितने नंबर बने हैं, ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और कुछ आपका डाउट है जल्दी से पूछिए, फिर मैं यहाँ पर क्लास को आपकी खत्म करूँगा, ठीक है। देखो भाई पौने दो घंटे के करीब क्लास हो गई, लेकिन पूरे क्वेश्चन को हमने डिटेल में अच्छे प्रकार से समझा है, ठीक है। मेरा बाबू में खाना खाया वाला मैसेज आता है सर, हाँ हाँ वही वही वही, ठीक है सर, बस एसएसटी का बैच मिलेगा। भाई आपका जो पेपर टू है ना, पेपर टू के अंदर आपको सभी सब्जेक्ट के बैच मिल जाएँगे, ठीक है, चाहे आप पेपर फ़र्स्ट हो पेपर सेकंड हो, सब इसके अंदर मिल जाएगा, ठीक है। कितना स्कोर है भाई आपका? अंजलि के है उनतीस, तीस में से, यानी दो क्वेश्चन आपने सोल्व नहीं करे। आशीष यादव के अट्ठाईस, वंदना कुमारी के उनतीस, पी आर ई सी के के है तीस, प्रीति कुमारी पच्चीस, महेंद्र मणि इक्कीस, प्राची द्विवेदी के चालीस में से अट्ठाईस। अरे प्राची बत्तीस तो क्वेश्चन है, चालीस कहाँ से आ गई वैसी। रश्मि सिंह के पाँच, रश्मि बढ़ाओ अभी पाँच तो कम है भाई, ठीक है, धीरे धीरे क्लास करते रहो, इसको बढ़ाओ आप लोग, ठीक है। और बताओ भाई, जितेंद्र कुमार के उनतीस है, क्लास कैसी लगी? बढ़िया लगी, इंटरेस्टिंग लगी, ठीक है। और मैं इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोग सिर्फ एक दिन मेरी क्लास ले लिया करो, जो भी आपकी डेढ़ घंटे की हो, दो घंटे की हो, वो आपके लिए काफ़ी रहेगी, फिर आपको पूरे दिन भर सीडीपी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और बताओ भाई। सर मेरी बीबी मुझे बहुत तेज़ मारती है क्योंकि मेरी जॉब नहीं है। चलो बताऊंगा भाई, व्हाट्सएप पे मैसेज करना आप, ठीक है। चलो फ्रेंड्स क्लास को मैं ये ख़त्म करता हूँ, मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। कल मिलता हूँ आठ बजे, आठ बजे आपको क्लास कराऊंगा, ठीक है, आठ बजे आपको क्लास कराऊंगा, बड़ी महत्वपूर्ण क्लास है। कल आठ बजे आप लोगों से मिलते हैं, जिसमें जीन प्याजे का हम लोग क्वेश्चन यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं कल आठ बजे। Thank.